वो कहते हैं नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूं CA SANKALP KANSTIYA। स्वागत है आपका इस नए सेशन में, इस नए चैलेंजिंग बैच में जिसका नाम है CA FINAL MASTERCLASS for AFM। Very challenging, challenging for me because, uh, I have to ensure that I give you, I deliver you the best in the least minimum time, right? So जैसे मेरी बुक का नाम है ऑप्टिमाइज्ड, ऑप्टिमाइज्ड का मतलब यही होता है give maximum with minimum resources, and that's what we will do. So we have so many students from all over India. Live batch है, Google Drive पे जो देख रहा है, welcome to you as well. So where are people from? Oh wow. So okay, let's start. Can you hear me? Can you see me? Yes. Urvashi Baid, Mumbai. आमची मुंबई से है, मैं भी मुंबई से हूँ। अनीशा इंदौर, शेखर नेपाल, मीनल मुंबई, वर्षा हैदराबाद, बैंगलोर, रिया अजमेर, वंशिका सूरत, यश सिरसा हरियाणा, उदय आंध्र प्रदेश, ग्रेट ग्रेट, के Ramaiah Hyderabad, Bangalore, Andhra Pradesh, Mohita Tamil Nadu, N Srivi, Kharagpur, Bhargav West Bengal, Yogita Kerala Trivandrum, oh wow, Ganga Lakshmi के, यश हरियाणा, ओके ओके। सो चलो भाई, अभी ये तो मेरा चलता रहेगा। Mumbai Komal, Udaipur Rajasthan, Kritika Nagpur, Kolkata, Vijayawada. Great. So I welcome each one of you and many others whom I, if I, uh, couldn't name. So let the game begin, right? So the first question is that, sir, पक्का सब हो जाएगा ना ये जो टाइम ड्यूरेशन है उसमें? The answer is yes. Let's take it as a challenge. मेरे लिए भी चैलेंज है, आप लोग भी एज अ चैलेंज इसको एक्सेप्ट करो। क्या सम सॉल्विंग होगा सर क्लास में? The answer is yes. The sir क्या फॉर्मूला का डेरिवेशन एंड कॉन्सेप्ट आप लिखवाओगे? The answer is yes. Sir क्या आप एक एक चीज, एक एक कॉन्सेप्ट, जो भी सम नया नया है वो सारे के सारे क्लास में सॉल्व कराओगे? The answer is yes. And eventually sir क्या आप डाउट्स भी सॉल्व करोगे क्या बैच में? The answer is a yes, yes and 101% yes. But that is only going to be possible when अपन पूरा का पूरा फोकस करेंगे ये 3 आवर्स का जो सेशन मैं लेने वाला हूं, ठीक है, उसमें आप लोगों का अटमोस्ट फोकस चाहिए। आज फर्स्ट डे है, so obviously, uh, it is a limited time batch, तो आज तो मैं खाली INTRODUCTION दूंगा, बट कल से एक मस्त वाला किक स्टार्ट लेंगे अपन लोग, नए चैप्टर को स्टार्ट करेंगे। एंड मैंने मेरे हिसाब से एक स्केड्यूल बनाया हुआ है जो अभी मैं शेयर नहीं कर रहा हूं, बट धीरे धीरे वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करते जाऊंगा and things will go very very smoothly. Yes, so अब मुझे आप लोग भी एक बार कमेंट्स में बताते जाओ what are your expectations also. वैसे तो मैंने थोड़ा समझ ही लिया था बैक एंड पे, बट फिर भी अगर कोई स्पेसिफिक चीज हो तो लेट मी नो। मैं आप लोगों को बता देता हूँ, देखो लाइव बैच है एंड जो लाइव अटेंड कर रहा है प्लीज एंड तक लाइव अटेंड करना। See what happens is, I understand कई बार किसी का ऑफिस इश्यूज की वजह से या कुछ और इश्यूज की वजह से बीच बीच में you know you drop out, but don't do that. Time बहुत ज्यादा है नहीं बैच का, we will try to complete it in the limited time that I have told you all. So end to end तक रहना, सो एक डिसिप्लिन मेंटेन रहेगा एंड साथ में ही, मेरे साथ में ही आप लोगों का ये पूरा बैच भी कंप्लीट हो जाएगा। प्लस डाउट्स है वो आप लोग ऑन द हैंड पूछ सकते हो and you will get the answers immediately. So that will really really be helpful to you guys. Alright, तो on that note I am, uh, starting it and keep it communicative. The more you communicate, जितना डाउट्स पूछना है पूछो बिंदास। मतलब बेसिक डाउट हो तो भी पूछ सकते हो, ऐसा मत सोचना कि सर मास्टर क्लास है तो हम लोग डाउट कौन से लेवल का पूछे, कोई भी लेवल का हो, one plus two is equal to three नहीं आ रहा है पूछ लो बिंदास, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। वैसे तो मैं बेसिक से ही कवर करने का ट्राई करता हूँ सो that आप लोग का डाउट बने ही ना, but if it comes then in that case you are free to ask it as many times as you want and whatever doubt you have, ठीक है। सो ये ग्रीन सिग्नल मेरी तरफ से है, बट कीप इट कम्युनिकेटिव। मैं अगर आप लोगों को क्वेश्चंस पूछ रहा हूं, मुझे सामने चाहिए कि आप लोग आंसर्स लेके चलो। ये अपने लिए है गीता, बाइबल, कुरान, बॉस अपना कैलकुलेटर एकदम हैंडी रखना, एक नोटबुक एंड ऑब्वियसली जो मेरी बुक्स है वो तो रहेगी, but whenever I ask you a question और tell you something, be ready with it, with the answer, so that there is proper communication always going on. अगर किसी ने डाउट पूछा, if some student asks you a doubt and if, uh, somebody else has an answer to it, bindas you can write the answer as well, कोई प्रॉब्लम नहीं है। So it is like, uh, you know, two way communication जितना रहेगा एंड जितना अपन लोग एक दूसरे को हेल्प करेंगे उतना the batch will become superb for everybody, right guys? चलो सर, uh, मेरा फर्स्ट अटेम्प्ट है, ग्रेट। सो सी मेरे, see I have a benchmark, मेरे को मोहिता का एक बेंचमार्क मिल गया भाई। मोहिता का फर्स्ट अटेम्प्ट है और वो फर्स्ट टाइम एएफएम पढ़ रहा है। कोई है जो एएफएम पढ़ने वाला है first time? Will we be getting recorded classes also daily? Yes Manogna, you will get the recorded classes also daily. Uh, how to tackle the toughest paper, this is the major expectation. Well, in order to handle any toughest paper, not only AFM, the only golden mantra is practice, practice, practice. So first we need to get clear with the concepts. Once that is done, then the more we practice, the better it will come out, right? Okay. हाँ भाई, कौन है जो फर्स्ट टाइम पढ़ रहा है एएफएम? लाइफ में फर्स्ट टाइम पढ़ रहा है एएफएम, ऐसा कोई है क्या?
Nishtha Sharma is studying it for the first time. Great. No, मैं क्यों पूछ रहा हूँ? क्योंकि ये सब मेरे लिए एक बेंचमार्क बन गया कि भाई अगर निष्ठा को समझ में आ गया, अच्छा Vanshika is also doing it for the first time, Tejas is also doing it for the first time, Mohit अच्छा मतलब तो सब लोग फर्स्ट टाइमर ही हो तो, तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। मतलब तुम लोग को अगर समझ में आ गया तो कोई you know जिसने पहले पढ़ा हुआ है वो पढ़ रहा है तो उसके लिए तो इजी ही हो जाएगा। Great, S L ready, great great great. तो फिर तो टेंशन ही नहीं है, तो मजा आने वाला है बैच में। Shekhar Singh, so lot of students are in the batch who are doing it for the first time, so done है। फिर अगर इन लोगों को समझ में आ रहा है तो anybody watching around will be able to get it. On that note, let the game begin, because कुछ स्टूडेंट्स हैं जो फर्स्ट टाइम भी पढ़ रहे हैं तो मैं उस बेस से ही जाऊंगा, but at the same time I will ensure that it is there and done in that time also. So we are starting guys with the subject AFM. First two lectures एक दूसरे का वाइब कनेक्ट होने को लगेगा, and then once the vibe is connected, दो दिन में जब वाइब कनेक्ट हो गया फिर बाद में upwards and onwards and upwards and onwards, right? So paper 2 AFM, first two days keep it calm. I will also be very you know easy going, but फिर बाद में yes we will buckle up as much as possible. So paper 2 AFM and we are starting with CA final. इस सब्जेक्ट में ICAI बोलता है there are in all approximately 15 topics, but what I have done is I have divided this subject into 4 parts for me and from now on for you. अपने लिए चार फेजेस में ये सब्जेक्ट डिवाइडेड है एंड कुछ लॉजिक के बेसिस पे मैंने ये डिवीजन किया है। You will find the logic very much logical. So I have divided into 4 parts, phase 1, phase 2, and मैं अपना टीचिंग भी ऐसे ही करने वाला हूं एंड आप लोगों को रिवाइज भी ऐसे ही करना है। देन कम्स फेज 3। देखो एक चीज ध्यान में रखना कि जब मैं बोलूंगा ना लिखना है तो साथ साथ में लिखते जाना, so that at least writing में अपना टाइम वेस्ट ना हो। दूसरा, सर ये जो नोट्स आप लिखवा रहे हो, will we get it? The answer is yes, daily on the drive this PDF will be uploaded, so you don't have to worry at all. And the last is phase 4। तो चलो आओ समझने की कोशिश करते हैं कि अपने को टॉपिक्स कौन से कौन से करने हैं। मैं सबसे पहले पढ़ाता हूं मेरा फेज 1। कोई भी लास्ट अटेम्प्ट का पेपर्स उठा के देख लो, phase 1, phase 2, phase 3, phase 4 collectively, ठीक है।
Every phase comes for approximately 20 to 25 marks. तो पहला लॉजिकल रीजनिंग कि बॉस फेज कोई भी दो फेज हो गया तो एक सिक्योरिटी आ जाता है, यार चलो 40 तो आ गया, बराबर है। See eventually the aim for everybody, let's keep it 100, no problems whatsoever. But the first thing for any CA student, अगर मेरे को रैंक भी लाना है या कुछ भी करना हो, पहली चीज मैं एग्जाम लिखते हुए क्या देखता हूँ, यार ये मेरा 40 पहले क्लियर करवा दो। तो मुझे पता है कि यार दो फेज को तो इतना स्ट्रॉन्ग कर लो कि पास होने वाला तो टेंशन गया। तीन फेज अगर मैंने एकदम स्ट्रॉन्ग कर लिया then in that case I am definitely getting an exemption. And चारों फेज अगर मैंने कर लिया then in that case 85 plus is not far behind as well. ठीक है, so that is the reason मैंने इसको चार फेज में डिवाइड किया है। एंड मैं आपको बता दूं दैट ये चारों के चारों फेज अप्रोक्सीमेटली 20 टू 25 मार्क्स के लिए आने वाले हैं। जी हाँ, बट ऑब्वियसली इनमें थोड़ा-थोड़ा लेवल्स का, डिफिकल्टी का अलग-अलग है, वो मैं बताऊंगा। बट उसके पहले क्या इंक्लूडेड है ये फेज में। सो फर्स्ट फेज में मैंने लिए हैं तीन चैप्टर्स। फर्स्ट चैप्टर जो मैं भी स्टार्ट करने वाला हूं, and that is called as mutual funds. So that is the first chapter that I'm going to start with. Second chapter that I that included in the phase 1 is called as portfolio management, and the third chapter is called as valuation of security. So this is the division of the first phase. ठीक है, so ये first phase I will call it as a medium phase. ठीक है ना, मैं कोई बहुत एकदम हाई फाई चीज से स्टार्ट कर रहा हूं। ठीक है, first let's get used with the numbers. मैं एक बार नंबर क्रंचिंग में, मैथमेटिक्स में थोड़ा मेरे को एक आइडिया आ जाए, फिर बाद में मैं चलूंगा फेज टू के ऊपर, बराबर है कि नहीं? अगर आपको CA Inter है और CA Final है तो इंस्टीट्यूट पहले CA Inter करवाता है, फिर आपको बोलता है चलो अब आप एलिजिबल हो गए हो CA Final में आने के लिए। सीधा मैं CA Final से स्टार्ट करूं क्या? क्या सीए इंस्टीट्यूट को सीधा बोलना चाहिए चलो CA Final का एग्जाम ले लो? The answer is no, right? So accounts, tax, ये सब का अपना एक अच्छा बेस बना हुआ है। इसके लिए आज CA Final में we are able to manage it in a much much easier manner. बस वैसा ही है यहां पे I am going to give you a strong base foundation so that when we come to the chapters of phase 2, which is Forex, my favorite and your favorite also in some days, derivatives, then there is called as international financial management and interna-, uh, interest rate risk management. ये चार चैप्टर्स आएंगे फेज 2 में। यस, Some people find this as a kind of a difficult phase. Some people अपने लिए अच्छा है, but yes it is challenging, no doubt about that. But अगर सिस्टमैटिकली प्रोसेस के साथ फॉलो किया, things will become very easy and smooth. Phase 1 according to me is a medium difficulty level. फिर बाद में आ जाते हैं अपन लोग फेज 3 के ऊपर, जो मेरे लिए है एवरेज लेवल, एंड लास्ट में है मेरा phase 4 which is easy peasy lemon squeezy, because वो है मेरा फुल्ली थियरी ओरिएंटेड। तो सर फेज 3 में क्या आएगा वो भी बता दो, आ जाओ। So phase 3 consist of mergers and acquisitions. जी हाँ, so mergers and acquisitions will be covered here, and then we will have, पहले इसको नाम बोलते थे कॉर्पोरेट वैल्यूएशन, अब नाम हो गया बिजनेस वैल्यूएशन। बाकी कोई बहुत ज्यादा चेंज नहीं हुआ इसमें, but now it is called as business valuation, and the last is called as advanced capital budgeting, advanced capital budgeting. तो ये तीन मेरे आते हैं फेज 3 में। This is a new introduction. New तो मैं क्या ही बोलूं, मैंने जब CA Final का एग्जाम दिया था ना, मेरे टाइम पे हुआ करता था माफा या एसएफएम भी बोलते थे इसको। At that point in time, guys, advanced capital budgeting was there in our syllabus. फिर एक नया सिलेबस आया, उसमें वो लोग ने एडवांस्ड कैपिटल बजटिंग निकाल दिया। अब they have reintroduced advanced capital budgeting, which is a welcome move by ICAI. And the last phase, जिसको मैं बोलूंगा फेज 4, जो है इजी और जो अपन लोग करने वाले भी लास्ट में है, that phase basically is your theory oriented phase. इसमें पूरा का पूरा थियोरी है। क्या आएगा इसमें? So there will be chapters like securitization. So जैसे जैसे ये अपन लोग करते जाएंगे वैसे वैसे ये काम भी होते जाएगा। So there will be first securitization chapter, then you have risk management, then you have startup finance, ठीक है, okay, then we have another chapter financial and corporate policy, and last but not the least we have a security analysis. आज से आपके लिए टोटल ये देखो 1 2 3 chapters here, 4 chapters here, 7 3 chapters here and 5 chapters in phase 4, ठीक है। From now on you will also say that sir हमारे लिए भी 4 फेजेस में ये सब्जेक्ट डिवाइडेड है। मैं तो यूजुअली मेरे हर स्टूडेंट को बोलता ही हूं कि इसका एक फोटो ले लो और अपनी स्टोरी पे शेयर कर दो, याद हो जाएगा आपको भी, या फिर एटलीस्ट फोटो लेके रखो सो that ये बार बार जब आप देखोगे तो आपको एक क्लैरिटी आ जाएगा that yes this is how my studies is going to be. जब भी आप रिवीजन करोगे ना, तब आप रिवीजन भी इस हिसाब से ही करने वाले हो। क्या आप लोगों को क्लियर हो गया अपने को कैसे ये पूरे सब्जेक्ट को टैकल करना है? सो, क्या करवाने वाला हूं मैं पहले फेज वन। फेज वन में ये तीन टॉपिक गारंटीड 25 मार्क्स इन टॉपिक को मिला के आना ही आना है, मिनिमम गारंटीड, लिख के ले लो, ठीक है। फिर मैं जाऊंगा फेज टू के ऊपर, which is a challenging phase. यहां पे जब मेरा बेस बन गया होगा, नंबर क्रंचिंग हो गया होगा, मैं कंफर्टेबल हो गया होगा एक सब्जेक्ट के साथ, उसके बाद में मैं फेज टू के साथ जाऊंगा and it will become very nice. And then come will the phase three, which is pretty much manageable. Formulas और वो सब अगर बराबर आएंगे तो आराम से फेज थ्री हो जाएगा। And phase four is totally totally theory. ये सारे के सारे अपन लोग करेंगे in the best manner possible. जी हाँ, with this I welcome each one of you, myself CA SANKALP KANSTIYA, right? Uh, it's been more than a decade जब मैं ये पढ़ा रहा हूं। Being a chartered accountant, what I did was the first job जो मैंने किया था, फर्स्ट एंड ओनली जॉब जो मैंने किया था, I have worked with JP Morgan in their financial services and asset management division. जी हाँ, अप्रोक्सीमेटली 4 टू 5 इयर्स मैंने फाइनेंस के फील्ड में हार्डकोर काम किया है एंड ये सब जो आपको दिख रहा है ना, ये मैंने प्रैक्टिकली किया हुआ है। Yes, I have worked with JP Morgan mutual funds in their asset management division. मेरे क्लाइंट्स के लिए मैंने पोर्टफोलियो मैनेज किया है, सिक्योरिटी को वैल्यूज किया है। Obviously because I am working with JP Morgan, so international connect है। मैं इंडिया में बैठा हूं, जेपी मॉर्गन का तो वर्ल्ड ओवर ऑफिसेज है, so forex, international financial management, ये सारा का सारा काम मैंने पर्सनली किया हुआ है। While I was in my articleship, तब मैंने mergers and acquisitions, business valuation के, अ, चीजें की है। And then comes your theory, which is pretty much manageable. So whatever that you are going to learn from me is a part of things that I have done practically as well. And वो रिफ्लेक्ट होगा जब मैं आपको पढ़ाऊंगा। इसके लिए मैंने बोला कि इसको पढ़ने में मजा आएगा, because it is not only a matter of कि भाई चलो जो बुक में दिया है, मॉड्यूल में दिया है, बस उतना ही पढ़ के पास हो जाओ। Yes, that is a priority for you also, for me also, but मैं थोड़ा दूर का सोचता हूं। मैं सोचता हूं कि यार इसमें आपको करियर बनाना है, उस एक्सटेंट का थिंकिंग आपका होना चाहिए अभी से, and that is how you will move ahead. अगर उस लेवल का थिंकिंग और उस लेवल का प्रिपरेशन के साथ अपन लोग आगे बढ़ते हैं, definitely we will score good marks as well. क्या बोलता है पब्लिक, राइट? चलो, so sir this means theory consist of 20 to 25 marks, the answer is yes. And ये पब्लिक ऑप्शन में छोड़ के जाता है या बहुत ज्यादा लास्ट मोमेंट के लिए रखना है, अपने को वो गलती नहीं करना है। Again I am telling you, देखो कोई भी पेपर आप पिकअप कर लो, हर क्वेश्चन के बाद इंस्टीट्यूट ने एक थियोरी क्वेश्चन डाला है। बहुत शाना हो गया इंस्टीट्यूट, समझ रहे हो आप लोग क्या? अब पेपर पैटर्न, मैं अभी फिलहाल पेपर पैटर्न आप डिस्कस करके आप लोगों को बायस नहीं करना चाहूंगा, बट फिर भी पेपर पैटर्न मैं राइट टाइम पे डिस्कस भी करूंगा। But just to give you an idea, institute का जो पेपर पैटर्न होता है, obviously we know that it is 30 marks of MCQ, इसमें कुछ भी आ सकता है, एंड 70 मार्क्स ऑफ डिस्क्रिप्टिव। अब ये 70 मार्क्स ऑफ डिस्क्रिप्टिव में आपको बता दूं मैं दैट एडिशनल 14 मार्क्स का, अ, बोलते हैं ना ऑप्शन वाला चीज भी आता है। सो इफेक्टिवली 84 मार्क्स का पेपर डिस्क्रिप्टिव होने वाला है, सब्जेक्टिव टाइप होने वाला है, और बाकी का एमसीक्यू। ये जो इधर डिस्क्रिप्टिव पेपर आता है ना, यू विल नॉट बिलीव, इसमें there is a theory question in every question. मतलब से फॉर एग्जांपल ये 70 मार्क्स का डिवीजन कैसा है पता है क्या? Uh, 14 marks into, so say for example अपने को यहाँ पे 70 इधर दिख रहा है आपको, तो 14 into 6 questions. So I just show this to you. अब पेपर पैटर्न का बात छिड़ी गया है तो बता ही देते हैं आपको। 14 marks into 6 questions is what you see. Institute क्या करेगा पता है? Question number 1 A, B and C, मतलब ये खाली 70 मार्क्स वाला मैं डिस्कस कर रहा हूं। क्वेश्चन नंबर 1 ए बी सी, ये सी जो क्वेश्चन है ना आ जाएगा theory question, yes approximately 4 marks का। क्वेश्चन 1 ए से 6 मार्क का, क्वेश्चन 1 बी से 4 मार्क का, टोटल 14 मार्क्स का क्वेश्चन बन गया, बट उसमें एक थियोरी क्वेश्चन इंस्टीट्यूट में घुसा दिया। Wait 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 wait, suppose question number 2 A आया। अब क्वेश्चन नंबर 2 ए में क्या करेगा, हो सकता है इंस्टीट्यूट 10 मार्क का पूरा ये प्रैक्टिकल क्वेश्चन पूछ ले, बट क्वेश्चन 2 भी पूछ लेगा 4 मार्क का। ये जो 4 मार्क का ये क्वेश्चन क्या आ जाएगा, थियोरी क्वेश्चन। अब आप मेरे को बताओ कि आप थियोरी में ऑप्शन को छोड़ सकते हो क्या, आई मीन थियोरी को ऑप्शन में छोड़ सकते हो क्या? The answer is a clear no. फिर सेम सेम जब मैं क्वेश्चन 3 इंस्टीट्यूट पूछेगा, सो थ्री ए थ्री बी कुछ भी हो सकता है, पर थ्री सी तो वो लोग एक थियोरी क्वेश्चन घुसा ही देते हैं 4 मार्क के लिए। So every question will internally have 4 marks, and if that is going to be the scenario, then in that case क्या आप कुछ ऑप्शन में छोड़ सकते हो? The answer is no. ये जो 30 मार्क्स का है, सी ये 30 मार्क्स के लिए तो मैं बोल रहा हूं कोई पैटर्न फिक्स सोचना ही नहीं है अपने को, but usually you can expect that approximately 15 questions of 2 marks each. अब इसमें कैसा होगा, से एक म्यूचुअल फंड का इंस्टीट्यूट ने क्वेश्चन दे दिया, एक एग्जांपल दे, ये बार जैसे हुआ था डेरिवेटिव्स का एक क्वेश्चन आया था, तो एक क्वेश्चन दे दिया, अब उससे रिलेटेड दो-दो मार्क का उसका वो लोग ने पार्ट पूछेंगे। अब मेरे को म्यूचुअल फंड अगर सॉल्व करने को आता है तो मैं म्यूचुअल फंड को सॉल्व करूँगा और फिर बाद में उससे रिलेटेड जो भी इंटरनल क्वेश्चंस है मैं उसको सॉल्व करूँगा, तो वो दो दो मार्क का आएगा। But this can be theory oriented MCQ, this can be practical oriented MCQ, this can be combination of theory and practical. It can only be theory, it can only be practical. किसी को कुछ नहीं पता है, इसका कोई सेट पैटर्न है ही नहीं और अपने को चाहिए भी नहीं कोई चीज सेट पैटर्न में। अपन तो एनी विच के सब कवरेज रखेंगे so that we are able to manage things with smooth things, right? So क्या आप लोग ये लिखना चाहेंगे एक बार? मेरे हिसाब से आप लोग लिख लो so that it will become helpful. So four A, four B, four C. अब यहाँ पे भी बीच में एक थियरी क्वेश्चन घुसा दिया। अगेन <clears throat> कोई फिक्स पैटर्न नहीं, जरूरी नहीं है क्वेश्चन फाइव में भी थियरी आएगा, but let's be prepared in such a way कि उस हिसाब से इंस्टीट्यूट पैटर्न पूछेगा। अब ये आ गया इधर क्वेश्चन फाइव <coughs> एंड इधर आ गया क्वेश्चन सिक्स, ए बी सी। हो सकता है इधर थियरी आ जाए, ए बी सी, हो सकता है इधर दो थियरी आ जाए, इधर एक प्रैक्टिकल आ जाए, but all in all, all of these are of fourteen marks, all of these are of fourteen marks. So ये फोर्टीन में से आपको सिलेक्ट करना है एनी फाइव। टोटल छह क्वेश्चन दिख रहा है ना आपको, तो इसमें से आपको करना है एनी फाइव। सो फोर्टीन इंटू फाइव देखो जरा कितना होता है, इट इज सेवेंटी मार्क्स। तो छह में से पांच क्वेश्चन यहाँ पे और एमसीक्यू तो पूरा का पूरा अपने को करना ही है, ठीक है गाइस। तो आई होप इतना एक किक स्टार्ट मिल गया होगा, ठीक है। क्या तुम लोग मुझे बताओ, क्या मैं मेरे जेपी मॉर्गन का प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस भी तुम लोग के साथ शेयर करता रहूँ लेक्चर्स में, या आप लोगों को चाहिए नहीं बस सर बस मॉड्यूल टू मॉड्यूल ही रखो सर, बस हमको उतना ही करके जाना है। अरे करके जाओ उतना, बट इंस्टीट्यूट ने कभी चैलेंजिंग पेपर दिया तो प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स, कॉन्सेप्चुअल डेरिवेशंस बहुत काम आता है, बता रहा हूँ। और कुछ कुछ पेपर्स है ना इंस्टीट्यूट के एएफएम के ऐसे आए हुए हैं, राइट। तो I think yes, everybody is saying yes, great. चलो दो मिनट दे रहा हूं मैं। Yes obviously with limited time वो तो that is always going to be the priority. Master class है तो I have to keep things accordingly. अब प्लीज तुम लोग दो मिनट दे रहा हूं मैं, फटाफट इसको या तो फोटो ले लो या लिख लो, और ये तुम लोग के पास पीडीएफ रहने ही वाला है, so it will not be a problem at all. चलो प्लीज फटाफट कॉपी एवरीवन।
Uh, sir, can you read the last phase chapters? <laughs> Okay, I can. Securitization, risk management, startup finance, financial and corporate strategy. इसको बराबर से लिख देता हूं मैं, financial and corporate strategy, and last security analysis. Security analysis, yes, securitization, mergers, acquisition, corporate business valuation, advanced capital budgeting. ये जैसे ही तुम लोग का कुछ हो जाता है, अगर मैंने कुछ लिखने को बोला और हो गया तो just let me know so that I can move ahead accordingly, है ना। यस, चलो डन। सो कंटेंट क्या है समझ में आ गया? Yes sir. पेपर पैटर्न क्या है समझ में आ गया? Yes sir. कोई भी एक इंस्टीट्यूट का चलो पेपर भी देख लेते हैं, why not, what say guys. So ये देखो, ये इंस्टीट्यूट का एक पेपर है for example. So very clear instructions, ये मैं खाली आप लोगों को फर्स्ट डे पे इसलिए दिखा रहा हूं सो that real में जब आप पेपर देखो तो at that point in time you should know that okay, this is how the paper is looking, going to look like. The question paper comprises of two parts, part 1 and 2. उसमें part 1 MCQ, part 2 descriptive type answer, मतलब आपको लिखना है बेसिकली, राइट। बाकी so bar coding and all of that is there. अब ये देखो इधर, question paper comprises 6 questions, answer number 1 is compulsory, any 4 out of the remaining 5 questions. So part 2 में भी question number 1 is going to, to be compulsory. So यहाँ पे let's not write any 5 out of 6, इसमें भी अपने को लिखना है भाई, क्वेश्चन वन कंपलसरी है and any four out of five questions. So any four out of five questions. समझ में आया? अब मैं आप लोगों को पैटर्न बता रहा हूँ एज पर आईसीएआई। जस्ट अ मोमेंट, ये देखो इधर। हम्म, question comprises six questions. Answer number one compulsory, any four out of the remaining. Working form part of answer, सब ठीक है। अब देखो इधर, पहला क्वेश्चन वन ए प्रैक्टिकल है, वन बी प्रैक्टिकल है, बट जब आप वन सी के ऊपर आ जाओगे, this is question one C, ये इधर बीच में चार मार्क का क्वेश्चन घुसा दिया। समझ में आया आप लोगों को? क्वेश्चन टू ए, अब देखो two A two B two C तीनों का तीनों प्रैक्टिकल है, टू ए है, टू बी है and then there is two C, ये ठीक है। फिर थ्री ए, थ्री, अब देखो थ्री बी, यहाँ पे ये देखो थ्री ए अगर तुम लोग नोट करोगे सो डायरेक्टली टेन मार्क्स का क्वेश्चन है, जो मैंने आप लोगों को बोला था ना कि यहाँ पे ये देखो हो सकता है इंस्टीट्यूट एक सीधा टेन मार्क का क्वेश्चन पूछे और एक चार मार्क का थियरी क्वेश्चन पूछे। Here we are. So two A आया, तो, तो थ्री में ये आया three A ten marks and then three B देखो फोर मार्क्स फोर मार्क्स, दोनों में से एक अपने को सॉल्व करना है। सो एज सच कुछ भी आ सकता है, बट थियोरी करके जाना है बिकॉज बीच बीच में two C, three C, four C ये सब ये लोग थियोरी पूछ सकते हैं। और अगर आप लोग ने नोट किया होगा तो वन वाला जो पार्ट है, ये क्वेश्चन नंबर वन है ना, कंपलसरी है, ये question number one is compulsory, one A one B one C. तो ये जो वन ए वन बी है ये प्रैक्टिकल था, बट बॉस वन सी तो कंपलसरी आ गया। प्लस हो सकता है थर्टी मार्क्स का जो एमसीक्यू है उसमें भी थोड़ा थियोरी आ जाए, से थर्टी में से अप्रोक्सीमेटली एट मार्क्स का थियोरी आ जाए, यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली फिफ्टीन मार्क्स का theory. So total makes to approximately twenty to twenty five marks का थियोरी आने ही वाला है, राइट। तो मैंने एकदम परफेक्ट डिवीजन किया हुआ है। So I know that phase wise भी मेरे को प्रॉपरली करना है एंड इंडिविजुअली थ्योरी जब मेरा एक फेज ही हो जाएगा तो पूरा का पूरा ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मार्क्स कवर हो जाएगा। तो अभी से आप लोगों के लिए एएफएम कितने फेजेस में डिवाइडेड है गाइस? फोर फेजेस में। क्या ये फोर फेजेस याद हो गए? One two three four, and automatically जब मैं पढ़ाते जाऊंगा तो चीजें क्लियर होती ही जाएगी। चलो, on that note now I am going to start, yes I am going to start with something unique with you guys. नहीं, मैं सीधा का सीधा आ ही नहीं रहा हूं कोई चैप्टर के ऊपर, मुझे स्टार्ट करना है म्यूचुअल फंड्स, बट नहीं, मैं पहले आप लोगों के कुछ फंडामेंटल्स क्लियर करना चाहता हूं, उसको एकदम स्ट्रांग बनाना चाहता हूं, and then definitely definitely I will come to the main chapter. क्या बोलता है? बराबर है? आधा घंटा लगेगा मेरे को, शायद half an hour, forty five minutes मुझे एक्स्ट्रा लगेगा, बट मैं अभी जो बेस फंडामेंटल तुम लोग के दिमाग में सेट करने वाला हूं ना, ट्रस्ट मी गाइस, उससे तुम लोगों का आगे बहुत बहुत ज्यादा हेल्प होगा। एंड ये वाला चीज जो आज मैं पढ़ाने वाला हूं, nobody is ever going to tell you. I said nobody, right? So I hope you realize its importance and let's do it in that manner. ठीक है। अच्छा, बाय द वे, जो भी तुम लोग स्टूडेंट्स हो, विदाउट फेल एक काम कर लेना। Yes, you want fundamentals, I will give fundamentals. See, do one thing. अब हो सकता है अभी जैसे specially lot of students have taken in Google Drive, many students have taken in Google Drive, तो तुम लोग एंड लाइव वाले स्टूडेंट्स भी, तुम लोग भी एक काम कर लेना, मुझे लिख लेना नेम लोकेशन, ये लिख के प्लीज मुझे व्हाट्सएप कर देना, ready to rock in AFM master class. ठीक है, ये एक अपना मैनिफेस्टन, मैनिफेस्टेशन है with 80 plus marks. Reason, so that future में जब तुम लोग मेरे को कोई डाउट पूछो तो मेरे पास एक कनेक्ट रहेगा that okay this student is from AFM master class and इसने मेरा AFM master class लिया हुआ है, तो उस हिसाब से क्विकली एक कनेक्ट बैठा रहेगा। लेक्चर के बाद करना कोई आई नहीं है, बट मेरे को व्हाट्सएप कर देना। कहाँ पे व्हाट्सएप करोगे? I think all of you almost have my number, if not just write it down and just drop me a WhatsApp. अच्छा, डाउट सर पढ़ाई करते वक्त, अभी तो चलो सर सब डाउट्स क्लियर कर लोगे आप लाइव में एंड हो जाएंगे, बट सर रिवाइज करते वक्त अगर कोई डाउट आया तो definitely you can ask me here, but there are very high chances कि मैं इमीडिएटली रिप्लाई ना करूं, राइट? हो सकता है कि मैं तभी वो टाइम पे बिजी हूं, जैसे अभी मेरा लेक्चर चल रहा है और मेरे पास किसी स्टूडेंट का डाउट आया तो I will not be able to reply, but मैं इवेंचुअली जब मैं फ्री हो जाऊंगा तो मैं आपका मैसेज देखूंगा तो रिप्लाई करूंगा। बट होता क्या है, there are so many messages in a day, right? I may be able to reply to few messages, but few messages may get skip. तो आपको क्या करना है, मुझे एक रिमाइंडर दे देना है। रिमाइंडर 1, 2, 20, 30, 40, कितना भी रिमाइंडर दो, मुझे गुस्सा नहीं आएगा। Till the time your doubts are not cleared, you can remind me without any issues whatsoever. Yes, ready to rock AFM masterclass, Riya, WhatsApp करना है अपने को। मैनिफेस्टेशन के साथ एक व्हाट्सएप करना है कि भाई फ्यूचर में जब एक्चुअली आ जाए 80 प्लस तो आप मुझे ये स्क्रीनशॉट दिखा सको कि यस सर बोला था, करके दिखाया, right? So in case doubt out है तुम प्लीज मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो। मैंने रिप्लाई नहीं किया, हो सकता है तो वापस पूछ लो, वापस रिप्लाई नहीं किया, वापस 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 करूंगा मैं इवेंचुअली, ये बात पक्की है। तो ऐसा ईगो पे मत ले लेना, सर को मैसेज किया सर तो रिप्लाई नहीं करते, ऐसा कुछ नहीं है। सर रिप्लाई करेंगे, हो सकता है कभी मिस हो गया, कभी कभी एक सेकंड में भी रिप्लाई कर दूंगा, फ्री होऊंगा और सामने ही बैठा है, मोबाइल भी है तो I reply immediately also, right? So that's how it works. Okay, अब कवरेज कैसे रखने वाले हैं अपन लोग एंड ऑल ऑफ दैट भी मैं डिस्कस करूंगा। आज तुम लोगों को क्या लगता है, आज कोई टॉपिक से स्टार्ट करूं कि आज मैं थोड़ा एक जनरल ज्ञान का चीज रखूं, प्रैक्टिकल एस्पेक्ट्स के डिस्कशन करूं? बोलो क्या लग रहा है? सर टाइम कम है, फटाफट सर चैप्टर से स्टार्ट कर दो। हम्म, कल से करता हूं ना, आज मुझे थोड़ा आइडिया देने दो ना तुम लोगों को। ओवरऑल मार्केट क्या होता है, स्टॉक मार्केट कैसे फंक्शन करता है, यू नो, काम ही आएगा, जो ज्ञान दूंगा काम ही आएगा, टेंशन मत लेना। हम्म, इधर उधर की बातें नहीं करूंगा, बट यस ठीक है। चलो, सो कल से अपन स्टार्ट कर रहे हैं चैप्टर, वो भी बता देता हूं म्यूचुअल फंड। आज तुम लोग को थोड़ा मैं आइडिया दे देता हूं कि अपन क्या-क्या करने वाले हैं ये बैच में। सबसे इंपॉर्टेंट होता है सर आप क्या-क्या कवर करोगे। So there is something called as a student expectations. Let's address the student expectation कि मैं ये बैच में क्या-क्या करवाने वाला हूं। सबसे इंपॉर्टेंट है 100% ट्राई करेंगे अपन आईसीएआई को पूरा का पूरा कवर कर ले। अब आईसीएआई के कवरेज में आ जाता है आईसीएआई का मॉड्यूल भी, उसके पास्ट पेपर्स भी, उसके RTPs, MTPs, everything we will try to cover, ठीक है ना। सो हो सकता है कि कुछ सम्स मैं करवा ही दूंगा, जो कॉन्सेप्ट्स वाले वो तो क्लास में करवा दूंगा, बट कुछ सम्स मैं आपको होमवर्क भी दूंगा। Now it is your discipline which is also going to count. वो कहावत है ना, ताली दोनों हाथ से बजती है, ठीक है। मैं मेरी तरफ से जितना हो सकता है सब कराऊंगा, बट अगर मैं आप लोगों को कोई सम्स होमवर्क के लिए दे रहा हूं और आप लोग वो नहीं करके आ रहा हो, नहीं करके आ रहे हो, देन इन दैट केस इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता, राइट। तो ऑब्वियसली ना दैट इज योर मिस्टेक। अभी वो डिसिप्लिन अगर आप लोग नहीं ला पा रहे हो, देन इन दैट केस कितना भी कुछ भी मैं एफर्ट ले लूं, that is not going to work. The efforts has to come together. I understand हो सकता है आपका ऑफिस होगा, हो सकता है आपके बहुत सारे लाइफ में कमिटमेंट्स होंगे, बट इससे बड़ा अगर कमिटमेंट आज की तारीख में आपके लिए कोई है, देन इन दैट केस क्या ही बोल सकता हूं। CA is and should always be the topest priority, full stop, बराबर है। सो दो घंटा कम सो लेना, तीन घंटा थोड़ा सोशल मीडिया के ऊपर कम टाइम पास करना, बट होमवर्क बराबर से कर लेना, लाइफ आगे यही बनाने वाला है, राइट। वैसा सो प्लीज इंश्योर दैट, क्योंकि मैं होमवर्क रेगुलरली दूंगा, ठीक है ना, मास्टर क्लास है तो there will be few sums जो मैं सब तो नहीं करवा पाऊंगा सम्स, बट जो रिपीटेटिव क्वेश्चंस है, जो कॉन्सेप्ट्स मैं करवा चुका और उसी का रिलेटेड क्वेश्चन है, वो तो आपको ही होमवर्क करना पड़ेगा, राइट। सो उस बहाने प्रैक्टिस हो जाएगा, क्लास में आप लोग सब चीज कर ही रहे हो, तो that will be a best combination for this thing. But you have to बोलते ना, वर्क हैंड इन हैंड, साथ में चल के करेंगे तो चीजें सही होगी। सेकेंड चीज, कीप इट इंटरैक्टिव, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए सिर्फ मैं बोल रहा हूं तुम लोग सुन रहे हो, एक दो लेक्चर में ऐसा होगा क्योंकि अभी अपना वाइब सेट हो रहा है। फिर जब मैं कॉन्सेप्ट पढ़ाना चालू करूंगा, मैं आप लोगों को एग्जाम्पल्स दूंगा, तब जो कनेक्ट चाहिए ना वो आना चाहिए।
I will ensure that majority practical questions solve करने की कोशिश मैं क्लास में करूंगा और उसके लिए मेरा सिस्टम बहुत क्लियर है that I will first give you an example, live example. उस एग्जाम्पल को मैं कॉन्सेप्ट से कनेक्ट करूंगा and then eventually we will solve the practical question. ये अपना स्टाइल ही जैसा है, पहले एग्जाम्पल दो, उसको कॉन्सेप्ट से कनेक्ट करो और फिर बाद में practical sum solving will become very very easy. MCQs, MCQs class के साथ साथ में ही मैं करवाते जाऊंगा, ठीक है। सो एमसीक्यूज विद क्लास ही होने वाला है। एंड एमसीक्यू कैसा है पता है क्या, इसके ऊपर डिपेंडेंट है, तो सब चीज कॉन्सेप्ट से ऊपर कनेक्टेड है। ये सही हो जाएगा तो ऑटोमेटिकली ये कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है guys. Yes, I will be teaching from the basics. Timely portion completion होना बहुत जरूरी है, राइट। हाँ, और एक इंपॉर्टेंट चीज है डेरिवेशन ऑफ फॉर्मूलाज। फॉर्मूलाज कितना लर्न करोगे भाई, 200-300 फॉर्मूला है, कितना ही फॉर्मूलाज लर्न कर लोगे सब याद नहीं रहेगा। सो इसके लिए we will do derivation of formula, ठीक है, डन। चलो, with this set of expectations let us start with our journey of AFM. अच्छा, तुम लोगों को बुक्स मिल गया है क्या? नहीं मिला होगा किसी को भी, अगर तो डोंट वरी, डिस्पैच हो चुका है। You will, I mean dispatch आज होने वाला है, so you will start getting it, not worry. जो गूगल ड्राइव वाले हो तुम लोगों को तो टेंशन नहीं है, तुम लोगों को तो मिल ही जाएगा। माय अप्रोच, मैं पूरा का पूरा ऑप्टिमाइज्ड प्लस मैजिक बुक दोनों को साथ में लेके करवाऊंगा, ठीक है। सो ऑप्टिमाइज्ड का दो बुक आता है प्लस मैजिक बुक, ये तीनों चीजें आपको मिलने वाली है, इनको साथ में लेके मैं चलने वाला हूं। Again I am telling you, repetitive questions मैं होमवर्क के लिए दे दूंगा, तो उतना तुम लोग का सपोर्ट चाहिए कि ये होमवर्क तुम लोग प्रॉपरली कर रहे हो, राइट। सर आपकी एक्सपेक्टेशंस फ्रॉम अस, वाह साक्षी कितनी अच्छी है तू, कि तूने ये भी पूछा कि सर आपकी भी कुछ एक्सपेक्टेशन हो सकती है क्या? हाँ, बस ये, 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 ये मेरी एक्सपेक्टेशन है। होमवर्क जो मैं दे रहा हूं ना उसको शिद्दत से करके आओ, ठीक है ना। तुम्हारे को जितने डाउट्स है मैं सॉल्व करूंगा, जितना कॉन्सेप्ट में इश्यूज आ रहा है तुम लोग पूछ सकते हो, बट होमवर्क करके आओगे ना तब भी नेक्स्ट क्लास में मजा आएगा। तो बस उतना एक एक्सपेक्टेशन मेरा कर लेना। यस, ट्राई करेंगे योगिता, वी विल ट्राई कि सब चीज अपनी कवर हो जाए, ठीक है। बुक जब आप लोगों के पास आ जाएगी, आप लोग बुक में एक चीज नोट करोगे दैट ICAI फुल्ली फुल्ली कवर्ड है। आईसीएआई फुल्ली फुल्ली कवर्ड है। मतलब इसके बाद आपको और कुछ भी देखने की जरूरत नहीं है। क्या ये दो बुक के अलावा प्लस मैजिक बुक क्या है, मेरा समरी बुक है। तो एग्जाम के टाइम के लिए भी आप सॉर्टेड हो। एग्जाम के टाइम पे सर कौन से क्वेश्चन सॉल्व करना है, मैजिक बुक में मास्टर सम्स दिया है, वो भी सॉर्टेड हो आप। सो आपको कहीं पे और कहीं पे कुछ जाने की जरूरत नहीं है, आपको मॉड्यूल ओपन करना भी नहीं है, क्योंकि ऑप्टिमाइज में ही मैंने काफी जो थ्योरी इंस्टीट्यूट ने मॉड्यूल में दिया है जो रेलेवेंट है वो मैंने ऑप्टिमाइज में ही इंकॉर्पोरेट कर दिया है। So everything is at one place. Student का सबसे बड़ा तकलीफ क्या होता है पता है? मैं जब CA Final कर रहा था मेरे साथ सबसे बड़ा तकलीफ हुआ था कि मैं दस बुक रिफर करने चले जाता था। थोड़ा ये बुक से पढ़ा, थोड़ा मॉड्यूल से पढ़ा, थोड़ा मेरे क्लासेस के नोट से पढ़ा, थोड़ा कोई ऑथर की बुक से पढ़ा, और एंड ऑफ द डे जब एग्जाम के टाइम पे जब रिवीजन करना है दो या तीन बार, तब मैं कंफ्यूज हूँ, क्या इधर से पढ़ा, क्या उधर से पढ़ा, क्या इधर से पढ़ा, क्योंकि सबका अप्रोच अलग अलग है। सो वो ना हो इसके लिए कॉम्प्रिहेंसिव बुक बनाया मैंने, जहां पे डिटेल्ड वर्जन भी है, जहां पे एग्जाम के लिए समरी वर्जन भी है, right. So you are clear कि बॉस इतना ही प्रॉपरली पढ़ के जाना है। अब डेडिकेशन आप लोगों की तरफ से चाहिए, डिसिप्लिन आप लोगों की तरफ से चाहिए। समझ में आ गया? So in terms of book you will find it that yes सब कवर्ड है, एक्स्ट्रा ही कवर्ड है ऑब्वियसली मॉड्यूल से तो इंस्टीट्यूट के उससे तो थोड़ा मैंने वो ध्यान रखा है कि ये बुक के अलावा, मेरे बुक के अलावा, मेरे रिवीजन लेक्चर्स के अलावा आपको और कहीं पे किसी भी तरह का कोई कंटेंट पे इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है, राइट। ओके, नेक्स्ट बुक के अंदर आप लोग क्या-क्या देखने वाले हो, तो मैं बुक का भी कंटेंट आप लोगों को बता देता हूं। आप लोग देखोगे कि it starts with something called as a study mentor, ठीक है। स्टडी मेंटोर क्या होने वाला है गाइस? आप लोग में से अगर किसी का ग्रुप टू भी बाकी है तो, तो बहुत ही काम का है। ये देखो, starts with a study mentor. क्या कॉन्सेप्ट है इस पूरे चैप्टर में, यहां पे मैंने लिखवा दिया है। किसी ने मुझे पूछा, साक्षी ने मुझे पूछा था कि सर आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है, और एक एक्सपेक्टेशन, एवरी डे जो मैं सम्स क्लास में करवा रहा हूं ना, स्टडी मेंटोर के आगे टिक मार्क कर दो। फॉर एग्जाम्पल, मैंने कल आप लोगों को क्लास में करवाया seven eight nine ten eleven questions, तो प्लीज इसको इधर टिक मार्क कर दो। तो आपको पता है कि चलो क्लास में ये क्वेश्चन हो गया। फिर जो होमवर्क दिया है, ये मैंने ये होमवर्क दिया है, जब आपका ये हो जाए तो उसको भी टिक मार्क कर दो। फिर आपको रिवाइज करना पड़ेगा, जितनी बार आप रिवाइज करोगे उतना एक्सपर्टीज होगे, उतना आपको मार्क्स ज्यादा आने का चांसेस है। बहुत क्लियर बात है। इसी को यूज करो as a last day revision use tracker. So यहां पे हाईलाइट कर दो, ये हाईलाइट कर दिया आपने। एग्जाम के दिन पे आपको पता है ये सम्स में आपको तकलीफ हुआ था, ये आपको लगता है कि ये एग्जाम में आ सकता है, डायरेक्टली आओ इस क्वेश्चन के ऊपर ही, सीधा क्वेश्चन नाइन, पेज कौन सा सर, पेज ट्वेंटी टू, सीधा पेज ट्वेंटी टू पे आ जाओ, बॉस हो गया अपना काम।
एग्जाम के दिन के लिए भी आज से ही सॉर्टेड रहना चालू कर दो, because this one subject is going to make your career and your life. दोनों ग्रुप दे रहे हो या एक ग्रुप दे रहे हो, इसमें अच्छा वाला मार्क्स स्कोर कर दो, ये क्लास कर रहे हो तो, so that everything else is taken care of. ठीक है, सो ये आ गया मेरा स्टडी मेंटोर, ये मिलने वाला है बुक में आपको। ओके, उसके बाद में ट्राई किया है मैंने हर एक चैप्टर के पहले एक प्रीव्यू दे दूँ, जो आज तो आपको शायद ना समझे, अब ये प्रीव्यू में क्या-क्या है ये आपको आज नहीं समझेगा, बट जैसे जैसे चैप्टर हो जाएगा ना आपको समझ में आएगा कि अच्छा ये प्रीव्यू में तो पूरा का पूरा एक अपने पास जिस्ट आ गया है। सो यहाँ पे आपको प्रीव्यू मिलेगा, फिर बाद में आपको मिलेगा थियोरी और उसका डायग्रामेटिक प्रेजेंटेशन। ठीक है, सो डायग्रामेटिकली प्रेजेंट किया है बॉस थियोरी को। ये देखो इधर इंस्टीट्यूट का बुक ओपन करना, कंटेंट सिमिलर मिलेगा, बट नहीं आपको ये ऐसा चीज नहीं मिलने वाला है वहाँ पे। This is the effort that is taken. Mutual funds क्या होता है, म्यूचुअल फंड्स इंस्टीट्यूट में भी लिखा होगा थियोरी के फॉर्म में, बट ऑब्वियसली जब ऐसे अपन लोग प्रेजेंट करते हुए पढ़ते हैं, things become much easier, much connected. Institute ने भी दिया है how to establish a mutual fund, but now we know that you know एक टेबुलर फॉर्म के थ्रू जाता है तो things become easy to connect. ICAI ने भी दिया है benefits and drawbacks of mutual funds, but now यहाँ पे मेरे पास मेन हेडिंग है तो मुझे मेन हेडिंग लर्न करना है, अंदर का खाली एक बार समझ के ले लेना है। गॉट इट गाइस? तो ये अपना एक यूएसपी बना है, थ्योरी को खाली थ्योरी लिख के नहीं दे दिया है, थोड़ा उसको प्रेजेंटेबल वे में दिया है। देन प्रैक्टिकल क्वेश्चंस, ये तो अपनी दिलो जान है, because 75% paper is going to be based on practical questions. और मैं आपको बोल चुका हूँ कि ICAI module, past paper, RTP, MTP सब चीज रेडी है। And most important, the cherry on the cake, exam के दिन पे मिलेंगे आपको मेरे रिवीजन लेक्चर्स, प्लस एग्जाम के दिन पे अपन लोग कंडक्ट करेंगे मैराथन लेक्चर्स, राइट? एंड ये कहाँ से करवाने वाला हूँ वो भी अभी बता देता हूँ। ये मैं करवाने वाला हूँ मेरी मैजिक बुक से। सो ये भी कंटेंट अपने को पता है कि अपने को कहाँ से पढ़ना है। ये अपन करने वाले हैं एएफएम की मैजिक बुक से। समझ में आ गया? कॉन्फिडेंस आ रहा है मार्क्स अच्छे लाने का? किसने बोला था कि सर खाली पास होना है? वर्षा पोद्दार नहीं, अच्छे मार्क्स से, एग्जाम्पशन से क्लियर करना है, राइट? यस। सो एग्जाम टाइम पे जब मुझे रिवीजन या मैराथन करना है तो मेरे पास AFM मैजिक बुक रेडी है, जिसमें मेरे थियोरी, प्रैक्टिकल, आई मीन हाँ प्रैक्टिकल्स है, फॉर्मूलाज है, सब एक जगह पे हो जाएगा। Got it? Done. And we will try to ensure कि बीच में जहाँ पे अगर मेरे को कभी हॉलीडे देना हुआ तो मैं आप लोगों का टेस्ट रख लूँगा, मैं आप लोगों का टेस्ट रख लूँगा, विल ट्राई, ठीक है। सो ये अगर टेस्ट भी हो गया तो मजा गया। QR code in magic book is there, before every chapter there is a QR code. चलो तो ये और एक पॉइंट मुझे बोल दिया है, अ, संकेत ने। सो स्कैन एंड लर्न, इधर क्या आ जाएगा, क्यूआर कोड, क्यूआर को स्कैन करने का सीधा वीडियो मिलेगा। प्लस मैंने आजकल यूट्यूब के ऊपर एक नया सीन चालू किया है, you can share it with your friends also, and that is 10 marks sure shot. ये एक बहुत ही हिट चीज है। कॉन्सेप्ट उठाया और उसको अप्रोक्सीमेटली 15-20 मिनट्स में एक्सप्लेन कर दिया, तो आप लोगों का एक क्विक रिवीजन हो गया, ठीक है। वैसा यश, अभी तक मैंने कुछ स्पेसिफिक ग्रुप बनाया नहीं है, in case I make it I will add each one of you, ठीक है। सो श्योर शॉट 10 मार्क्स, इसमें हर एक कॉन्सेप्ट मैंने क्विकली रिवाइज करवा दिया है, तो टेंशन ही नहीं है आपको। सो से फॉर एग्जांपल डेरिवेटिव्स में, अ, मार्जिन्स का एक कॉन्सेप्ट है, फॉरेक्स में नोस्ट्रो वोस्ट्रो लॉरो है, या म्यूचुअल फंड्स में डिविडेंड इक्वलाइजेशन रिजर्व है। जब आप लोग चाय पी रहे हो ना, चाय, राइट, आफ्टरनून की चाय पीते होगे, दूध पीते होगे, अ, या जूस पीते होगे, या स्नैक्स खाते होगे, वो टाइम पे वो देखने का, मतलब पढ़ाई साथ साथ में चल रही है, लोड भी नहीं है ज्यादा, and at the same time we are enjoying as well. Come time में काम हो जाएगा। या ट्रैवलिंग कर रहे हो तब, मेनली मैंने ये बनाया किसके लिए बताया क्या, जब आप ट्रैवल कर रहे हो ना, at that point in time मुझे चाहिए कि आप लोग ये टाइम को यूज करो, क्योंकि travelling is a time which is wasted as such. तो आप लोग बहुत ज्यादा ट्रैवलिंग करते नहीं होगे, बट जब भी नीचे उतरो, कभी राउंड मार रहे हो, इधर उधर की बातें सुने, उससे अच्छा क्यों ना ये कर ले, यू नो, माइंड में सब चीजें क्लियर होती जाएगी। गॉट इट गाइस? सो, अ, एक कॉम्प्रिहेंसिव चीज बनाने की कोशिश की है कि भाई एक ही जगह से lecture plus books and everything is covered within it. That's the whole intention guys, right? Plus मैं यूट्यूब पे शॉर्ट्स वॉर्ट्स डालते रहूँगा, इंस्टाग्राम पे, so you can get it. Teaching method मेरा बहुत क्लियर है, टीचिंग मेथड मेरा बहुत क्लियर एंड सिंपल है। मुझे एक ही तरीका आता है। सबसे पहले मैं एक एग्जाम्पल दूँगा आपको प्रैक्टिकल लाइफ का, उससे मैं आपके कॉन्सेप्ट को कनेक्ट करूँगा और फिर बाद में अपन उसी के बेसिस पे ढेर सारे प्रैक्टिकल क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे, right? Done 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 guys. तो चलो फिर, uh, यस, क्लियर। बेसिक चीज जो आप लोग के दिमाग में थी वो सब क्लियर हो गई है गाइस। डाउट से रिलेटेड क्या क्या चीज मैं कवर करने वाला हूँ and all of that. I hope we are clear. Okay, चलो अब चलो भाई, ऑन that note start कर रहा हूं मैं something as I told you all which is very unique, जो फर्स्ट सेशन के लिए बहुत सही है, थोड़ा हाई लेवल भी है, अच्छा भी है, मजा भी आएगा, एक फील भी आ जाएगा आपको that yes now you are really entering the world of finance, the world of markets, be it the stock market, be it the global market, सब चीज। आ जाओ स्टार्ट करते हैं, ठीक है। मुझे एक बात बताओ, क्या तुम लोग ने एक नाम सुना है आरबीआई गवर्नर? कुछ आइडिया है आरबीआई गवर्नर क्या काम करता है? या क्या तुमने आरबीआई गवर्नर को कहीं पे देखा है? उसको देखा ना हो, उसकी साइन को कहीं पे देखा है? भाई आरबीआई गवर्नर के बिना कुछ नहीं हो सकता, याद रखना। ये जो नोट है ना, नोट दिख रही है, ये गांधी जी लिखे हुए, इसके ऊपर बहुत क्लियरली लिखा हुआ है क्या, I promise to pay the bearer of the sum 500 rupees. नीचे लिखा हुआ है आरबीआई गवर्नर। तो विदाउट द आरबीआई गवर्नर क्या कोई भी चीज पॉसिबल है क्या? The answer is no. So, uh, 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 hi Karthik, I think you have joined late. Yeah. So RBI governor is the most important, one of the most important person in the whole financial domain. अब ऐसा सोचो कि मैं आप लोगों को आरबीआई का गवर्नर बना रहा हूं बॉस। आरबीआई गवर्नर का है ना दो मेजर काम होता है, दो मेजर काम होता है। I am not sure whether you would know this और नॉट। कौन है RBI governor? Yes, he is the जो सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया है ना, उस सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया का हेड है आरबीआई गवर्नर। इंडिया में नो जो भी नोट छपता है ना, वो नोट को ऑथेंटिकेट साइन करता है हमारा आरबीआई गवर्नर। आरबीआई गवर्नर का दो मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज होता है, और वो क्या है वो दो चीज, वो आज मैं तुम लोग को बताऊंगा एंड तुम लोग को इवेंचुअली आरबीआई गवर्नर बना के बताऊंगा। वेरी गुड, यश ने लिखा है monetary policy banana. Very nice. Now what is monetary policy, what does it consist of, मैं बताता हूं। आप लोग ने एक कंट्री का नाम सुना है जिम्बाब्वे? जिम्बाब्वे का नाम सुना होगा आप लोग ने। वैसे ये कंट्री का नाम सुना है वेनेजुएला? वेनेजुएला शायद ना सुना हो। अर्जेंटीना, जिम्बाब्वे क्रिकेट की वजह से सुना हो, अर्जेंटीना फुटबॉल की वजह से सुना हो। ये दोनों देश, ये दोनों कंट्रीज ऑलमोस्ट बैंकरप्ट हो गई। पता है क्यों? क्योंकि इन दोनों कंट्रीज में आ गया वाइड स्प्रेड इन्फ्लेशन। क्या आ गया? Wide spread inflation. खाली इन्फ्लेशन नहीं, हाइपर इन्फ्लेशन। इन्फ्लेशन क्या होता है पता है अपने को?
कोई भी कमोडिटी का प्राइस बढ़ना इज इन्फ्लेशन. आप आज <clears throat> मैं जब आपके जितना था ना, तो मेरी मम्मी मुझे बोलती थी जा बेटा ब्रेड लेके आ। मैं जाता था ब्रेड लेने के लिए, तब ब्रेड का प्राइस होता था टेन रुपीज। आज भी मम्मी मुझे बोलती है जा बेटा ब्रेड लेके आ, वो सेम ब्रेड के लिए मैं पे करता हूँ थर्टी रुपीज। ये टेन से थर्टी कैसे हुआ? जादू हुआ क्या कोई? किसकी वजह से हुआ? अरे बोलो ना, किसकी वजह से हुआ? करेक्ट, इन्फ्लेशन की वजह से हुआ। भाई CA Final वाले स्टूडेंट से बात कर रहा हूँ, इतना बेसिक्स तो पता ही होगा इकोनॉमिक्स का कि भाई इन्फ्लेशन की वजह से ये दस रुपए का तीस रुपया हो गया, बराबर है? कितने साल में? तो आज से दस साल पहले मम्मी मुझे बोलती थी, तब मैं दस रुपए का लेके आता था। आज मम्मी बोलती है तो मैं तीस रुपए का लेकर आ रहा हूं। तो दस साल में अगर दो गुना या तीन गुना हुआ तो ठीक है, इन्फ्लेशन फाइव टू टेन परसेंट के रेंज में बढ़ रहा है। बट इमेजिन करो अगर आप जिम्बाब्वे में रह रहे हो, ध्यान से सुनना, this is a true thing, कोई भी चीज आज तो झूठ नहीं बोल सकते भाई, गूगल एक सेकंड में आप लोग देख के पकड़ लोगे। जिम्बाब्वे में आज अगर कोई ब्रेड दस रुपए की है, कल वो ब्रेड सौ रुपए की हो जाएगी। सुनो, कल वो ब्रेड सौ रुपए की है तो परसों वो ब्रेड हजार रुपए की हो जाएगी। परसों वो ब्रेड हजार रुपए की है, उसके अगले दिन वो ब्रेड दस हजार रुपए की हो जाएगी। जी हाँ, every day ten ten time से इन्फ्लेशन बढ़ रहा था जिम्बाब्वे में, एंड इवेंचुअली उसकी करेंसी का कोई वैल्यू ही नहीं रहा। एक दिन ऐसा आया कि एक ब्रेड खरीदने के लिए उनको वन जिम्बाब्वे ट्रिलियन डॉलर पे करना पड़ता था। ट्रिलियन डॉलर में कितना जीरो आता है ना आपको पता है, ना मुझे पता है, ना इस बेचारे कैलकुलेटर को पता है। अब आप समझ जाओ कितना जीरो आता है, समझ रहे हैं? ऐसा इन्फ्लेशन हो गया था। और ये इन्फ्लेशन क्यों हुआ? क्योंकि उनका जो गवर्नर था उसने इस इन्फ्लेशन को मैनेज नहीं किया। वो इन्फ्लेशन को मैनेज किससे करते हैं? इंटरेस्ट रेट से। तुम लोग ने सुना है repo rate, reverse repo rate? सुना होगा थोड़ा थोड़ा, आगे वैल्यूएशन ऑफ सिक्योरिटी में आएगा तब मैं एक्सप्लेन करूँगा, बट सुना होगा ना रेपो रेट, जो रेट पे bank, general bank central bank को लोन देता है, रिवर्स रेपो जो रेट पे सेंट्रल बैंक जनरल बैंक को लोन देता है। छोड़ो ना, इन शॉर्ट तुम लोग ने ये सुना होगा कि repo rate remain same, central bank of India has increase the repo rate, ये सब वर्ड सुने हैं कि नहीं? राइट? तो वो सब क्या होता है पता है कि भाई आज अब रेपो रेट बढ़ गया, कम हो गया, वो होता है इंटरेस्ट रेट। और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इस इंटरेस्ट रेट से डायरेक्टली कनेक्टेड है इन्फ्लेशन।
इस इंटरेस्ट रेट से डायरेक्टली कनेक्टेड है इन्फ्लेशन, और इन्फ्लेशन से डायरेक्टली कनेक्टेड है आपका इकोनॉमी। क्या बात कर रहे हो बॉस? जिम्बाब्वे, वेनेजुएला, आज की तारीख में पाकिस्तान, श्रीलंका, ये सब कंट्रीज की इकोनॉमिक हालत बहुत खराब है। क्यों? क्योंकि वो इन्फ्लेशन बहुत ज्यादा है उनके यहाँ पे, और बिकॉज उनके यहाँ पे इन्फ्लेशन इतना ज्यादा है, क्यों? क्योंकि उन्होंने अपना इंटरेस्ट रेट को प्रॉपरली मैनेज नहीं किया, उन्होंने अपने इंटरेस्ट रेट को प्रॉपरली मैनेज नहीं किया। समझ में आ रहा है आपको? सो आरबीआई का काम क्या होता है? ये दोनों, उसका दोनों काम है, इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन मैनेज करना। बट सर इंटरेस्ट रेट से इतना क्या फर्क पड़ रहा है? सुनो सुनो बताता हूं। अब अगर इंटरेस्ट रेट बहुत कम है, अब एक एग्जांपल सुनना। सपोज इंटरेस्ट रेट है इंडिया में, अभी फिलहाल इंडिया में इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है, कुछ मुझे आइडिया दे दो जरा, सुने तो सही, इन लोगों के पास कितना प्रैक्टिकल नॉलेज है। प्रैक्टिकल नॉलेज का ज्ञान लेने तो आ गए। मैं एक बात बोलता हूँ, थोड़ा है ना इस न्यूज़पेपर को पढ़ा करो, इकोनॉमिक टाइम्स या ऐसा कोई मिंट हो गया, बिजनेस स्टैंडर्ड, तो थोड़ा ज्ञान मिलेगा। आप बोलोगे सर क्या क्या करें हम, करना पड़ता है भाई, करना पड़ता है। चलो छोड़ो इस, ये थोड़ा ओवर एक्सपेक्टेशन हो गया, बट एटलीस्ट थोड़ा बेसिक आइडिया होगा कितने रेट ऑफ इंटरेस्ट पे लोन मिलता है। चलो गूगल करके मुझे बताओ, होम लोन आज की तारीख में तुम्हारे को चाहिए, लिखो इधर home loan interest in India, Google पे करके मुझे अभी कभी फटाफट व्हाट्सएप आई मीन लिख के बताओ। चलो home loan rate of interest, मुझे तुम लोग तुक्का मत लगाओ। चलो गूगल ड्राइव वाले भी मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो, या तुम लोग सोचोगे मेरे पास तुम्हारा कनेक्शन बैठ जाएगा। होम लोन ले रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो गया जनरली, चलो देखते हैं, मैंने भी गूगल पे टाइप करके डाला home loan rate of interest कितना आ रहा है approximately, what is the current housing rate of interest कितना आ रहा है बताओ तो। तुम लोग जो लिख रहे हो वैसा तो नहीं दिख रहा है मुझे तो मेरे गूगल पे। हाँ करेक्ट, अप्रोक्सीमेटली 8 9 10%। हाँ ये एकदम सही बोला तुम लोग ने, अप्रोक्सीमेटली 8 टू 10%, बराबर है। अब सुनो, अगर ये इंटरेस्ट रेट को मैं 1% पे ले आऊं, ध्यान से सुनो, अगर ये इंटरेस्ट रेट को मैं 1% पे ले आऊं तो क्या होगा? कहना इससे सब लोग लोन लेना चालू कर देंगे। 1% पे लोन लेना है, चलो सब लोग लोन लेते हैं, सब लोग लोन लेते हैं, चलो आओ 1% पे लोन मिल रहा है, तो क्या हो जाएगा? अगर सब लोग लोन लेने लग गए तो क्या हो जाएगा पता है? लोगों के पास बहुत सारा पैसा आ जाएगा, और जब लोगों के पास बहुत सारा पैसा आ जाता है तो वो अनाप शनाप स्पेंड करना चालू करेगा। जब वो अनाप शनाप स्पेंड करना चालू करेगा तो कमोडिटीज का प्राइस बढ़ जाएगा, लीडिंग टू इन्फ्लेशन।
बराबर बोला कि नहीं बोला मैं? समझ में आ रहा है इतना तुम लोगों को? सपोज उल्टा हुआ, आप बोलोगे सपोज सर ये 15% कर दो तो कोई लोन ही नहीं ले पाएगा, कुछ ज्यादा ही कम हो जाएगा। सो, ऐसा भी नहीं होना चाहिए ना कि मार्केट में सेल ही ना हो, कोई चीज कोई खरीद ही नहीं पाएगा तो बिजनेस ग्रो कैसे करेगा? बिजनेस ग्रो ही नहीं करेगा then in that case economy prosper कैसे करेगा? तो आपको एक बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है, क्योंकि ये इंटरेस्ट रेट से पता चलता है मार्केट में कितना पैसा घूम रहा है, और मार्केट में अननेसेसरी ज्यादा पैसा घूमेगा तो इन्फ्लेशन बढ़ेगा, पैसा अगर कम हो गया तो इन्फ्ले मतलब इन्फ्लेशन कम हो जाएगा बट इकोनॉमी प्रॉस्पर नहीं करेगा। अरे भाई तो क्या करे? There has to be a proper balance and everything is so connected. क्या तुमने कभी सोचा था इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन इतना डीपली कनेक्टेड है, और इस दोनों को मैनेज करने का काम किसके हाथ में है? हमारे आरबीआई के गवर्नर सर के हाथ में है। आधे घंटे के लिए, नेक्स्ट हाफ एन आवर के लिए, क्या तुम मेरे इस एग्जाम्पल के जो भी आने वाला है उसके गवर्नर बनना चाहोगे? अगर तुम लोग को मैं गवर्नर बनाऊंगा तो मैं तुम्हारे को पूछूंगा ऐसे सिचुएशन में मैं क्या करूं, तुम लोग को जवाब देना पड़ेगा। अगर तुम लोग ने गलत जवाब दिया तो समझ लो अपना हालत जिम्बाब्वे या अर्जेंटीना जैसा हो जाएगा। अगर तुम लोग ने सही जवाब दिया तो अपन एक बैलेंस्ड इकोनॉमी बना पाएंगे। बोलो क्या तुम इस चैलेंज के लिए रेडी हो गाइस? बोलो बोलो, टेल टेल। यस डन करेंगे तुम लोग और मैं साथ में खेलेंगे ये वाला गेम। गेम क्या मतलब अभी? <laughs> रेडी? चल शाबाश, जब बात, यही यही मुझे एटीट्यूड चाहिए। चलो स्टार्ट करता हूं मैं, स्टार्ट कर रहा हूं मैं, फुल फोकस चाहिए मुझे बस तुम लोग का। हम्म, ऐसा सोचो कि आप लोग सुनो, आ, पहले परमिशन ले रहा हूं मैं, मैं तुम लोग को अभी आरबीआई गवर्नर बना रहा हूं। तुम लोग का इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन को कनेक्ट करके मैं तुम लोगों को पूरा स्टॉक मार्केट का कैसे अप एंड डाउन होता है उसके बारे में एक्सप्लेन करने वाला हूं। थोड़ा फर्स्ट लेक्चर के लिए हाई लेवल नहीं हो गया तो रहने देता हूं, क्या बोलते हो, या करूं कंटिन्यू? नहीं सर हम लोग मैनेज कर लेंगे, क्या लगता है तुम लोग को? समझ रहे हो तुम लोग? आरबीआई गवर्नर तो बनाऊंगा ही, इंटरेस्ट और इन्फ्लेशन की जुगलबंदी के साथ मार्केट पे कैसे इंपैक्ट आने वाला है वो अभी मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं। तैयार हो क्या तुम लोग उस चीज के लिए? कि तुम लोगों को लग रहा है सर फर्स्ट लेक्चर के लिए सर थोड़ा कॉम्प्लेक्स हो जाएगा कि सर अब आपकी शरण में आ ही गए हैं तो यस, झंडे गाड़ के आएंगे कि जय बात कंटिन्यू, बस यही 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 एटीट्यूड चाहिए मुझे तुम लोग के साथ, ठीक है। तो तुम लोग को आज एक बहुत अच्छी चीज, बड़ी चीज सिखाने वाला हूं जो कोई बुकिश नॉलेज से नहीं मिलने वाली, ठीक है। बुकिश नॉलेज तो लेना ही है अपने को, आने वाले सौ, डेढ़ सौ, दो सौ जो मेरे रिवीजन लेक्चर्स मिला के एक घंटे तुम लोग देखने वाले हो। बट आज का जो ज्ञान है ना, ट्रेजर करके रखना, और लाइफ में कभी कोई बड़े फंड मैनेजर या कुछ बन गए तो भूलना मत इस नाचीज को। हम्म, चलो आओ स्टार्ट करते हैं। आप हो आरबीआई गवर्नर, बहुत बहुत बधाई हो, आपको बनाया जाता है आरबीआई गवर्नर। अब सुनो, मेरे कंट्री में, सुनो ना, मेरी कंट्री में इन्फ्लेशन बहुत बढ़ रहा है। इन्फ्लेशन बढ़ना, इन्फ्लेशन कब बढ़ेगा मैं आपको सिंपल सा बात बोलता हूं। देखो, जब मैं इंटरेस्ट रेट अगर वन परसेंट कर दूंगा तो हर कोई लोन लेना चालू कर देगा, हर कोई लोन लेना चालू कर देगा तो सबके पास पैसा आ जाएगा, सबके पास ज्यादा पैसा आ जाएगा तो सब खर्चा करना चालू कर देंगे। खर्चा करोगे आप तो सीधी सी बात है, कमोडिटीज का या जो भी चीज है सबका प्राइस लेवल बढ़ जाएगा, बराबर है, क्योंकि डिमांड बढ़ गया है, डिमांड बढ़ने से इन्फ्लेशन बढ़ेगा, बराबर है। अब मेरी कंट्री में यही चीज हो रही है, ध्यान से सुनना। मेरी कंट्री में सुनो आरबीआई गवर्नर साहब, मेरी कंट्री में है ना बहुत ज्यादा इन्फ्लेशन, मेरी कंट्री में बहुत ज्यादा, ए, ये शेखर सिंह बोल रहे हैं नहीं सर नहीं समझ पाएंगे हम लोग, हमसे ना हो पाए। तो शेखर सिंह को आप लोग कुछ बोलना चाहोगे? शेखर सिंह आजा भाई, कम ऑन, मैदान में आजा, तुझे छोड़ के सब लोग यस बोल रहे हैं। मुझे एक बात बताओ कि अगर मेरी कंट्री में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो मैं क्या करूं, तो मैं क्या करूं? आप आरबीआई गवर्नर हो, सॉरी आप बताओगे, मेरी कंट्री में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, इन्फ्लेशन बढ़ रहा है तो कहना इसे मैं लिक्विडिटी को कंट्रोल करने की कोशिश करूंगा। बोलो ना यार पब्लिक, कहना इसे मैं लिक्विडिटी को कम करने की कोशिश करूंगा या उसको मैं कंट्रोल करने की कोशिश करूंगा यार। एवरीबॉडी यस और no? The answer is yes. अब अगर मैं इसको कंट्रोल करने की कोशिश करता हूं, सुनो, अगर मैं इसको कंट्रोल करने की कोशिश करता हूं तो आप आरबीआई गवर्नर हो, आप बताओ, आपके हाथ में दो चीजें हैं, इंटरेस्ट रेट और इन्फ्लेशन। इंटरेस्ट रेट तो बढ़ रहा है, अब आपके हाथ में एक टूल है इंटरेस्ट रेट, क्या करोगे आप इस टूल का? बोलो ना यार, बोलते क्यों नहीं? Control funds in the market, कैसे कंट्रोल करोगे तेजस? कृतिका एक नंबर, कृतिका शाबाश। Kritika where are you from? Very good. Nishtha ji बहुत बढ़िया यार। प्रथमेश मित्रा वेरी गुड प्रथमेश। भारत बहुत अच्छे। भार्गव सुपर यार।
संकेत सोच समझ के जवाब दे, संकेत भाऊ सोच समझ के। रिया जैन बहुत बढ़िया, वर्षा, मोहित, मोहिता, विनेश कुमार, यश, उर्वशी, सब लोग राइट आंसर दे रहे हैं। मुझे सच्ची सच्ची बताओ, तुम लोग स्टूडेंट हो या आरबीआई के गवर्नर हो यार? कहीं तुम लोग कोई मुखाटा पहन के तो नहीं आए हो मेरे पास यार? ये लोग तो आरबीआई के गवर्नर जितना दिमाग है ये लोग में तो। Correct, you will increase the interest rate, you will absolutely correct, increase the interest rate. ध्यान से सुनना, आने वाले पंद्रह मिनट बहुत इंटरेस्टिंग होने वाले हैं और मैं बता दूं ये पंद्रह मिनट कहीं नहीं मिलने वाले आपको। So what you will do, अच्छा मैंने ही बताया था, अरे इतना भी सच नहीं बोलना था। सो इन्फ्लेशन बढ़ रहा है मेरी कंट्री में, मुझे लिक्विडिटी को कंट्रोल करना है, इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होगा। कभी आप ये न्यूज़पेपर ओपन करोगे ना तो न्यूज़पेपर में ऐसा लिखा हुआ आएगा, RBI increases the interest rate, ऐसा लिखा हुआ आएगा। RBI governor decreases the interest rate, monetary policy remains unchanged, मतलब इंटरेस्ट रेट को कुछ नहीं किया। कभी ऐसा लिखा हुआ पढ़ोगे तो अब आपको समझ में आ जाएगा पक्का। आगे बढ़ रहा हूं मैं, ध्यान से समझना। जैसे ही मैं इंटरेस्ट रेट को बढ़ाऊंगा, लोन इजीली मिलेगा या लोन मुश्किल? अब मैं लोन लेना चाहूंगा या लोन नहीं लेना चाहूंगा? सोच समझ के जवाब चाहिए मुझे तुम लोग सब लोग का। मैं लोन लेना चाहूंगा या मैं लोन लेना नहीं चाहूंगा? बोलो। हाँ, इंडिया में क्या हुआ है वो मैं बाद में बताऊंगा, अभी फिलहाल अपन लोग एक जनरल अंडरस्टैंडिंग ले लेते हैं मार्केट का, मजा आएगा। क्या मैं लोन लेना चाहूंगा या नहीं लेना चाहूंगा? द आंसर इज नहीं लेना चाहूंगा, क्योंकि कौन ज्यादा इंटरेस्ट रेट पे करना चाहता है? मैं तो नहीं पे करना चाहता ज्यादा इंटरेस्ट रेट। तो सब लोग ने बोला है कि मैं लोन नहीं लेना चाहूंगा। वेरी गुड। अब सुनना आगे की बात मेरी ध्यान से ना। मैं अगर लोन नहीं लूंगा तो इसकी वजह से किसके ऊपर इंपैक्ट आएगा, ध्यान से समझना। बैंक्स, बैंक्स का क्या मेजर काम होता है? दो मेजर काम होता है, एक डिपॉजिट एक्सेप्ट करना और दूसरा लोन देना। बैंक अगर आपसे डिपॉजिट एक्सेप्ट करती है तो उसे फाइव परसेंट पे आपको इंटरेस्ट देगी, फोर परसेंट आपको इंटरेस्ट दे देगी, पांच से छह परसेंट बैंक आपको आपके ऊपर डिपॉजिट के ऊपर पैसा दे देगी। बट जब बैंक आपको लोन देती है तो नाइन परसेंट चार्ज करती है। वो जो डिफरेंस है वही तो बैंक का गेन है। अब इंटरेस्ट रेट बढ़ गया तो लोग लोन नहीं लेंगे, लोग लोन नहीं लेंगे तो उसके ऊपर बैंकिंग का क्या फर्क पड़ेगा? बैंकिंग के लिए अच्छा है या बुरा है? बैंकिंग पैसा कहां से कमाता है? लोगों को लोन देके, क्योंकि बैंक ने अगर लोन दिया तो उसको इंटरेस्ट कमाने को मिलेगा, समझ रहे हो? अब अगर लोन लोग ले ही नहीं रहे तो इससे बैंकिंग वाले को क्या फर्क पड़ेगा? गुड फॉर बैंक्स और बैड फॉर बैंक्स?
बैंक के लिए बुरा है। Very nice everybody. Bhargav, Mohita, Urvashi, Meenal, Nishtha, etcetera. Good, not good for banks. तो इससे बैंकिंग स्टॉक के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा मुझे बता दो। इससे बैंकिंग स्टॉक के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा? फटाफट फटाफट मुझे बताओ बैंकिंग स्टॉक के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा। यस बोलो बोलो, tell tell. Can I say banking stocks will fall? Champion लोग बैठे हैं यार यहाँ पे, तो मानना पड़ेगा। ध्यान से, ध्यान से। So now what is going to happen? You are right, banking stocks will fall. You are absolutely right, banking stocks will fall. क्यों? नो लोन तो नो इंटरेस्ट। जब बैंक को इंटरेस्ट जो उसका इनकम है वही नहीं मिलेगा तो नो इनकम। तो इधर क्या लिखेंगे? नो लोन, नो इंटरेस्ट और नो इंटरेस्ट, तो आंसर इज नो इनकम। हम्म, समझ रहे सर, समझ रहे, समझ रहे। आगे अब सुनो, अब सुनो ध्यान से। मुझे घर लेना है, ठीक है। इंडिया में मैं आपको बता दूँ, अस्सी प्रतिशत भारतीय, 80% of public in India purchase home on loan. आज की तारीख में क्या वो लोग घर खरीदने के लिए लोन ले पाएँगे कि नहीं? The answer is no, बराबर है। सो अब अगर मेरे को घर खरीदना है तो मैं क्या बोलूँगा? नहीं अभी रुक जाता हूँ, अभी इंटरेस्ट रेट हाई है। फ्यूचर में जब गवर्नमेंट या फिर ये आरबीआई गवर्नर जब इंटरेस्ट रेट को लो कर देगा तब मैं जाके लोन लेके घर ले लूँगा। एम आई राइट और wrong? Am I right और wrong? The answer is yes sir, you are right. अब इससे क्या होगा पता है क्या? इससे क्या होगा? लोग लोन लेना कम कर देंगे, होम लोन लेना कम कर देंगे, तो इससे जो मेरा रियल एस्टेट का मार्केट है, कहना इसे वो भी तो डाउन हो जाएगा, बराबर कि नहीं? लोग लेंगे ही नहीं घर अभी, लोग वेट करेंगे, हाँ इंटरेस्ट रेट गिरेगा तब हम लेंगे, अभी क्यों मैं ज्यादा से ज्यादा इंटरेस्ट रेट दूँ यार? एम आई राइट और रॉन्ग? करेक्ट है। सो अब पब्लिक रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना कम कर देगा, तो रियल एस्टेट का जो स्टॉक्स है उसका क्या होगा दीदी? करेक्ट, कैन आई से वो भी डाउन हो जाएगा। सब कनेक्टेड है बॉस। और कुछ गलत बोल रहा हूँ क्या मैं? नहीं, तुम लोग ही मुझे बोलो, कुछ गलत बोल रहा हूँ क्या मैं? नहीं ना, बराबर है। एंड एक्चुअली दिस हैपेंस, कभी नोट करना, जब आएगा ना गवर्नर का एक वर्ड, पॉइंट फाइव से इंटरेस्ट रेट इंक्रीज हो गया है, सीधा मार्केट के ऊपर इंपैक्ट देख लेना, मैं जो बोल रहा हूँ। <clears throat> Floating interest rate is also dependent on monetary policy, संकेत भाऊ।
वैसा। अब रियल एस्टेट अगर गिरा, अब सुनो सुनो सुनो, कनेक्शन समझो। रियल एस्टेट का मार्केट गिरा तो रियल एस्टेट के मार्केट से कौन से मार्केट कनेक्टेड है? क्या सीमेंट मार्केट रियल एस्टेट से कनेक्टेड है? क्या पावर रियल एस्टेट से कनेक्टेड है? अरे बोलो ना, क्या इंफ्रास्ट्रक्चर की जितनी भी कंपनीज है वो सारी की सारी रियल एस्टेट से कनेक्टेड है? The answer is yes. ये सारे के सारे देखना टक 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 करके डाउन होना चालू हो जाएंगे। आज की तारीख में ये सारे के सारे ऊपर है क्योंकि इंटरेस्ट रेट इंडिया का मस्त में कंट्रोल में है। समझे? तुम लोग को समझ में आ रही है चीजें? तो अगर मैं इधर लिखता हूं इंफ्रा, पूरा का पूरा इंफ्रा, स्टील, सीमेंट, पावर, ये सारे के सारे स्टॉक टक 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 गिरना चालू। तो सर ऐसे तो पूरा स्टॉक मार्केट गिर जाएगा। नहीं, रुको जरा, सब्र करो। इधर तक सब लोगों को समझ में आ गया? अरे तुम लोग ही तो मुझे समझा रहे हो, सॉरी मैं क्या तुम लोगों को पूछ रहा हूं। समझ गए सर, एकदम मस्त में समझ गए। अब आगे का ज्ञान सुनो। There will still be stocks which will not fall. पता है कौन से? अब समझना। मुझे एक बात बताओ कि अब जिस दिन ये आया नोटिफिकेशन आया गवर्नर का, जिस दिन नोटिफिकेशन आया गवर्नर का कि इंटरेस्ट रेट इंक्रीज होने वाला है, आपको पता चल जाएगा क्या कि बैंकिंग स्टॉक्स गिरने वाला है, real estate stocks, steel, cement, power गिरने वाला है। आपको तो पता चल जाएगा, आप तो चार्टर्ड अकाउंटेंट हो, आप तो स्मार्ट हो। तो आप क्या करोगे, फटाफट ये स्टॉक्स को बेच दोगे, ये स्टॉक्स को फटाफट बेच दोगे क्योंकि अभी तो ये गिरने वाला है, तो उससे पहले मैं बेच देता हूं। तो मैं ये स्टॉक्स को बेच दूंगा। जैसे ये स्टॉक्स को बेचा, मेरे पास लिक्विडिटी आ गया, मेरे पास ये स्टॉक्स बेच के पैसा आ गया। अब मैं ऐसे स्टॉक्स में इन्वेस्ट करूंगा जो बढ़ना चाहेंगे, जो बढ़ेंगे या फिर जो कांस्टेंट रहेंगे। अब मेरी ध्यान से मेरी बात को सुनना। अब मैं बात कर रहा हूं कौन से स्टॉक्स की, पता है जब ये मार्केट गिरता है ना तो there are three sector stocks जो बढ़ते हैं। एनी आइडिया, एनी गेसेस? मैं बताता हूं क्या। सबसे पहला FMCG, fast moving consumer goods. मुझे बताओ इंटरेस्ट रेट अगर बढ़ा तो क्या आप नहाना बंद कर दोगे, शैम्पू करना बंद कर दोगे? बोलो हाँ या ना? नहीं ना, कुछ फर्क पड़ेगा क्या? The answer is no. तो एफएमसीजी स्टॉक्स को इस इंटरेस्ट रेट से डैश कोई फर्क नहीं पड़ता बॉस। तो अब क्या होगा, अब अगर एफएमसीजी स्टॉक को इंटरेस्ट रेट से फर्क ही नहीं पड़ रहा है तो कहना इसे वो कांस्टेंट रहेगा। अब बहुत सारे स्टॉक्स गिर रहे हैं पर कोई स्टॉक कांस्टेंट है, तो आप मुझे बताओ आप किसमें इन्वेस्ट करोगे, जो स्टॉक गिर रहा है उसमें या जो स्टॉक कांस्टेंट है उसमें? जो स्टॉक कांस्टेंट है उसमें, क्योंकि अब ये तो गिर रहा है तो ये गिर के मैं कांस्टेंट स्टॉक में इन्वेस्ट कर दूँगा, एटलीस्ट ये गिरेगा तो नहीं, बट बिकॉज मैं यहाँ पे इन्वेस्ट कर रहा हूँ और भी लोग इन्वेस्ट करेंगे, इस स्टॉक का डिमांड बढ़ जाएगा एंड ये स्टॉक का प्राइस बढ़ना चालू हो जाएगा। अबे समझ रहे हो क्या कि बाउंसर जा रहा है? सच्ची सच्ची बोलो। All clear, very good. Why impact of Fed policy on stock market is more even in India, सब बताएँगे। यश फर्स्ट लेक्चर है भाई, तू सीधा फेड पे पहुँच गया, सब बताऊँगा मैं। समझ में आया क्या कि एफएमसीजी का स्टॉक अब बढ़ना चालू हो जाएगा even though it is constant, क्योंकि लोगों को लगेगा, हाँ लोगों को लगेगा ये तो स्टॉक गिर रहा है, इसमें नहीं, इसमें तो डालते हैं। वैसे ही दूसरा और एक स्टॉक है जो है फार्मा। मुझे एक बात बताओ, क्या इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो दवाई खाना कम करेंगे क्या? कभी नहीं, दवाई तो जो खानी है वो खानी है। ये स्टॉक बढ़ना चालू, क्योंकि अब ये सब एटलीस्ट कुछ स्टॉक्स है जो कांस्टेंट है, गिर तो नहीं रहे, ये स्टॉक तो साला गिर रहा है, बॉस यहाँ से तो पैसा निकाल दो, यहाँ पे डाल दो, ऑटोमेटिकली डिमांड बढ़ेगा, ये बढ़ना चालू, ये बढ़ना चालू। समझ रहे हैं? हाँ, गुड पॉइंट। वंशिका बोल रही है कि सर ऐसा भी तो होता है, people buy at the dip, agreed, but उसके लिए भी एक टाइमिंग होता है। जब नेक्स्ट मॉनेटरी पॉलिसी आने वाला हो और गवर्नमेंट जब कुछ पॉजिटिव अनाउंसमेंट देने वाला हो इन सेक्टर के बारे में, तब उसके जस्ट पहले अपन लोग बाय कर लेंगे ना, तो बाय एट द डिप भी हो गया। बट अभी क्यों बाय करूँ मैं जब मुझे पता है डिप होने वाला है? और भी है कि नहीं, है कि नहीं, समझ रहे वैसा। So FMCG pharma will continue to grow. अब सुनो, और एक सेक्टर है जो है IT sector. IT sector majorly export oriented होता है, बराबर है। आईटी मतलब कौन? विप्रो, इंफोसिस, कॉग्निजेंट, टीसीएस, ये सब है ना अपनी सर्विसेज आउटसाइड इंडिया एक्सपोर्ट करते हैं। ये लोग के स्टॉक प्राइस बढ़ने वाले हैं, ये सारे स्टॉक प्राइस। क्यों? क्योंकि एक्सपोर्ट बढ़ेगा। एक्सपोर्ट क्यों बढ़ेगा पता है क्या? क्योंकि अब आपका डॉलर बढ़ने वाला है। क्यों डॉलर बढ़ने वाला है वो भी मैं आपको बताऊँगा, थोड़ा फर्स्ट डे के हिसाब से ज्यादा है ये बताना, बट फिर भी मैं आपको बताऊँगा डॉलर का रेट क्यों बढ़ेगा। अब मुझे एक बात बताओ, सुनो, पहले क्या होता था, अब इंडिया में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, सुनो ना, इंडिया में इन्फ्लेशन बढ़ रहा है, अब इसकी वजह से, ये इन्फ्लेशन की वजह से क्या होता है पता है क्या, पहले मैं सौ रुपए में एक किलो, अ, से ऑयल खरीद सकता था, अब मैं सौ रुपए में, यही सौ रुपए में point seven five KG oil ही खरीद पाऊंगा, बराबर है। सो हो क्या रहा है पता है क्या, रुपीज का वैल्यू कम हो रहा है। तुम लोगों को समझ में आ रहा है क्या? इन्फ्लेशन की वजह से जो लोकल करेंसी है ना उसका वैल्यू कम हो जाता है। जिम्बाब्वे एक दिन ब्रेड का दस रुपया था, एक साल बाद ब्रेड का एक ट्रिलियन जिम्बाब्वियन डॉलर बन गया। तो साला जो चीज दस रुपए का था आज एक ट्रिलियन जिम्बाब्वे डॉलर का वैल्यू आ गया उसका यार। तो आपके value of currency will go down in case of inflation. Am I right और रॉन्ग? जो दस रुपए का वैल्यू आपके दादाजी के लिए था, आज आपके लिए वो दस रुपए का वैल्यू है क्या? नहीं है। तो वही दस रुपया ना, आज से तीस साल पहले आपके जब ग्रैंड पेरेंट्स के पास दस रुपया था तो उनको एक अलग सेटिस्फैक्शन था, आज अपने को जो दस रुपए उसका कोई वैल्यू ही नहीं है। तो हुआ क्या, इन्फ्लेशन बढ़ा। इन्फ्लेशन की वजह से जो, जो खुद का करेंसी है ना उसका वैल्यू कम होता है, और खुद के करेंसी का वैल्यू कम होगा ना तो दूसरे करेंसी का वैल्यू बढ़ेगा। So dollar rate will increase. One dollar जो पहले एट्टी रुपीज देके एक डॉलर मिल जाता था, अब आज एक किलो ऑयल खरीदने, पहले एक किलो ऑयल सौ रुपए में मिल जाता था, आज एक किलो ऑयल खरीदने के लिए एक सौ पच्चीस रुपया देना पड़ेगा। वैसे ही पहले एक डॉलर अस्सी रुपए में मिलता था, आज एक डॉलर खरीदने के लिए नाइन्टी रुपीज मेरे को देना पड़ेगा। तो मतलब एक डॉलर का वैल्यू बढ़ रहा है। तो मैं अगर एक्सपोर्ट करता हूं तो I export services worth dollar one lakh, तो एट्टी लाख मिलता था, but because of inflation now I will get ninety lakh rupees. समझ रहे हो क्या? ओ my God, oh my God, एकदम पीक पे आ गया हूं मैं अभी अपने। अभी क्लियर एवरीबॉडी? सो डॉलर बढ़ेगा तो क्यों बढ़ा डॉलर? इन्फ्लेशन की वजह से डॉलर बढ़ेगा। क्यों इन्फ्लेशन की वजह से? क्योंकि आपके करेंसी का वैल्यू कम हो गया है। अब आपके एक करेंसी एक पहले अस्सी रुपए में, एटी रुपीज में एक डॉलर आता था, अब नाइन्टी रुपीज के लिए एक डॉलर लग रहा है। तो डॉलर का रेट बढ़ा, एक्सपोर्ट जो कर रहा है उसके लिए बेटर हो गया, क्योंकि अब उसको सेम डॉलर के लिए ज्यादा रुपीज मिल रहा है, सेम डॉलर के लिए अब उसको ज्यादा रुपीज मिल रहा है। हम्म, डॉलर बढ़ा तो सीधा का सीधा जो एक्सपोर्ट करता है IT sector specially उसका वैल्यू बढ़ जाएगा। स्टॉक मार्केट में ये कंपनीज देखना बढ़ जाएगी, ये कंपनीज देखना कम हो जाएगी। समझ में आ रहा है एवरीबॉडी? Yes or no? This is how the market functions. Everything is internally connected. Everything is internally connected.
अब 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 इसकी वजह से आप कोई चीज अगर इंपोर्ट करते थे, आप जो भी चीज इंपोर्ट करते थे उसका भाव बढ़ जाएगा। आप क्रूड ऑयल इंपोर्ट करते हो, ठीक है, आपने क्रूड ऑयल इंपोर्ट किया और आपने फिक्स किया that I am going to pay one lakh dollar for one kilo crude oil. Example दे रहा हूँ भाई, one lakh dollar for one kilo crude oil, ये फिक्स है, ठीक है। बट अब डॉलर वन लाख पहले मेरे को एट्टी लाख में मिलता था, now this has become ninety, I will have to pay ninety lakh rupees. तो कोई भी चीज आप इंपोर्ट कर रहे हो उसका कॉस्ट बढ़ जाएगा, उसका कॉस्ट बढ़ जाएगा। आप और क्या इंपोर्ट करते हो पता है? इंडिया ऑल्सो इंपोर्ट्स गोल्ड, इसका भी कॉस्ट बढ़ जाएगा, इसका भी कॉस्ट बढ़ जाएगा। ओ गॉड, लास्ट एक पॉइंट बताना है, बता दूँ क्या? मतलब एकदम नेक्स्ट लेवल का तुम लोग आज ब्रेनस्टॉर्मिंग हो जाएगा। बता दूँ, एक लास्ट पॉइंट है, with your permission, last point है, बता दूँ क्या? बोलो ना, बोलते क्यों नहीं, बता दूँ। इस इंटरेस्ट रेट की बढ़ने की वजह से, और एक पूरा चैप्टर ही है इसके ऊपर, आज नहीं समझेगा तो भी ठीक है, एक कॉन्सेप्ट है बॉन्ड वैल्यू, बॉन्ड वैल्यू आपका गिर जाएगा। सर ऐसा क्यों? बॉन्ड होता क्या है? बॉन्ड ऐसा सोचो डिबेंचर के जैसा होता है, ऐसा सोचो बॉन्ड डिबेंचर के जैसा होता है, बॉन्ड का वैल्यू टक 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 गिर जाएगा पूरा का पूरा। हम्म, पता है क्यों? आओ वो भी बताता हूँ मैं आपको एक एग्जांपल से। देखो सुनो, समझो बॉन्ड्स है, या जिसको अपन प्यार से बोलते हैं डिबेंचर्स, या आउटसाइड इंडिया है ना डिबेंचर्स को बॉन्ड बोलते हैं, ठीक है। अब सुनो ध्यान से सुनना, रिलायंस ने, रिलायंस ने बॉन्ड इशू किया, ठीक है। आज की तारीख में क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है बोलो ना, ओ आरबीआई गवर्नर वालों भाव क्या खा रहे हो, बोलो ना, आज की तारीख में इंटरेस्ट रेट क्या चल रहा है। तो बॉन्ड इशू किया या डिबेंचर इशू किया आज के इंटरेस्ट रेट के ऊपर कितना, ए, डिबेंचर क्या है वो तो समझते हो ना, हाँ। कितने क्या इंटरेस्ट रेट चल रहा है, नाइन परसेंट फॉर एग्जाम्पल ले लू, तो कहना है इससे नाइन परसेंट के इंटरेस्ट रेट के ऊपर रिलायंस ने आज बॉन्ड इशू किया, आज का डेट से टुडे, टुडे, ठीक है, आज बॉन्ड इशू किया। अब सुनो क्या हुआ, after six months, after six months RBI policy change हो गया, आरबीआई पॉलिसी चेंज हो गया और उसने इंटरेस्ट रेट डिक्रीज किया। तुम लोग भी तो यही कर रहे हो ना, इंटरेस्ट रेट डिक्रीज करने की कोशिश कर रहे हो ना, लिक्विडिटी कम करने के लिए, या इंटरेस्ट रेट चलो बढ़ा दिया।
इंटरेस्ट रेट इंक्रीज किया, सॉरी इंटरेस्ट रेट इंक्रीज किया। अब अगर इंटरेस्ट रेट इंक्रीज किया तो ये 9% का 11% हो जाएगा। अब अगर से फॉर एग्जांपल अडानी आज की तारीख में बॉन्ड या डिबेंचर इशू करेगा, बॉन्ड या डिबेंचर इशू करेगा, तो it will issue at 11% interest rate. It will issue at 11% interest rate. अब आप मुझे बताओ, आपने रिलायंस का बॉन्ड्स खरीदा था, 9% इंटरेस्ट दे रहा है, बट आज अडानी बोल रहे हैं मैं आपको ये सेम बॉन्ड के ऊपर 11% इंटरेस्ट रेट दूंगा, आप कौन सा बॉन्ड बेचोगे और कौन सा बॉन्ड खरीदोगे? आप मुझे बताओ। You have to write down which one you will sell, which one you will buy. Everybody, come on, everybody has to answer this. बोलो बोलो, tell tell. Sell Reliance, buy Adani, ऐसा कौन बोल रहा है? Who is saying buy Adani, sell Yogita is saying, okay. Sell old bond, buy new bond, Komal. Bhargav is saying the same, Urvashi is saying the same, Shravana saying the same, Varsha Podar is saying the same. Great. तो आप लोग क्या करोगे? अभी आप लोग ने क्या बोला? Sell Reliance, Reliance Industries Limited, buy Adani. अगर कोई चीज मैं सेल करता हूं तो उसका वैल्यू क्या होता है? तुम लोग ही बताओ। अगर कोई चीज, अगर कोई चीज मैं सेल कर रहा हूं तो उसका वैल्यू क्या होगा? कोई चीज मैं बेचते जा रहा हूं तो उसका वैल्यू कम हो जाएगा, वैल्यू कम हो जाएगा। इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से, इंटरेस्ट रेट बढ़ने की वजह से रिलायंस का जो बॉन्ड था उसका वैल्यू, अच्छा एवरीबॉडी, वाओ, कम। क्यों? क्योंकि अभी लोग बेच रहे हैं, कोई भी चीज बेच रहे हैं मतलब यार वैल्यू कम होते जाएगा। अरे अरे खराब है, बेच दो बेच दो बेच दो। ओ, with this, with this I conclude the ज्ञान ऑफ टुडेज सेशन। अब अगर मैं आप लोगों को बोलूं, so this is the level that we need to go to understand AFM. मैं आपको बोल रहा हूं बुकिश नॉलेज तो कोई भी दे देगा, खाली बुकिश नॉलेज चाहिए, खाली इंस्टीट्यूट का ही पढ़कर आना है तो, तो कहीं भी कुछ भी ले लो। When you come here, you come here with a different intention. And मैं आपको बोल रहा हूं खाली यहाँ पे नहीं, फॉरेक्स, डेरिवेटिव्स जब आप करोगे ना मेरे साथ में, I take it to the next level, मजा आ जाएगा। ठीक है। सो, सो अच्छा लगा आप लोगों को सेशन, ठीक है। I will wait for your WhatsApp messages for the session. Wait, मैं यूट्यूब पे ये लेक्चर डाल रहा हूं, उधर कमेंट जरूर करना कैसा लगा। अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो, अब सुनो। अब मैं आप लोगों को वापस से आरबीआई का गवर्नर बना रहा हूं। तुम लोग देखते हैं कितना फटाफट जवाब दे देते हो। Suppose you are the RBI governor, मेरी कंट्री का इन्फ्लेशन रेट बढ़ रहा है, अब आप क्या करने वाले हो बताओ मुझे। कहना इससे आप लिक्विडिटी को कंट्रोल करोगे गाइस? आप लिक्विडिटी को कंट्रोल कैसे कर सकते हो? क्या आपके हाथ में लिक्विडिटी कंट्रोल करना? हाँ, कैसे करोगे लिक्विडिटी को कंट्रोल? चलो बताओ फटाफट, अभी पूरा का पूरा तुम लोगों के सामने एक मैं पिक्चर क्लियर कर देता हूं how the market works. Come on everybody, बोलो, you are the RBI governor, what will you do now? Start everybody, start writing. मजा आ गया, ये मजा मैं रोज देना चाहता हूं आपको। वेरी गुड, इंटरेस्ट रेट बढ़ा देंगे। ये, ये देखो क्या कॉन्फिडेंस है अभी तुम लोग को यार, अब तुम लोग को पता चल गया है क्या होने वाला है, क्या कैसे चीजें चल रही है। जैसे ही मैंने इंटरेस्ट रेट बढ़ाया, कौन सा होगा? Stocks that will go down, tell me stocks that will go down, tell me the stocks that will go down, tell me the stocks that will go down. देखो ये लेवल का पढ़ाई और ये लेवल से आप पढ़ोगे ना तो आपको इकोनॉमिक टाइम्स पढ़ने में भी मजा आएगा, क्योंकि अब आप कनेक्ट कर पा रहे हो, अब आपको चीजें समझ रही है और कुछ कॉम्प्लेक्स नहीं था, इजी था, बट अब तक उस डायरेक्शन से ही नहीं सोचा, अब तक फॉर्मूलाज के ऊपर ही नहीं आ पाते अपन स्टूडेंट्स। अपने को लगता है बस उसी में पूरी जिंदगी है, बस पास कर लो कैसे भी करके। अरे करेंगे यार, अच्छे मार्क्स से पास करेंगे, बट साथ में ये ज्ञान लेके करे तो यार क्या बोलूं मैं आपको, ठीक है ना। This I am only able to give because of one thing, because I worked practically यार, काम करके आया हूं मैं पांच साल फाइनेंस इंडस्ट्री में, वो भी ग्लोबल फाइनेंस इंडस्ट्री में काम करके आया हूं, right. So that helps. Banking down, real estate down, steel cement power correct, extremely down, और फिर sectors that will go up. बोलो कौन सा कौन सा सेक्टर्स ऊपर जाएगा? कभी भी याद रखना, ये लोग नीचे जा रहा है तो इनका डिमांड बढ़ जाएगा, करेक्ट। एफएमसीजी ऊपर गया, क्या बात है। मेरा IT export की वजह से ऊपर गया, मेरा फार्मा ऊपर जाएगा कि भाई ये एटलीस्ट स्टेबल स्टॉक्स है। ऐसा नहीं है कि कोई न्यूज है जिससे एफएमसीजी या फार्मा ऊपर जा रहा है, बट because down market में ये लोग स्टेबल है तो भी ऑटोमेटिकली ऊपर जाएंगे। होता है ना, रिजल्ट एकदम खराब हो, मेरा एवरेज मार्क्स भी मुझे अच्छा लगेगा। <laughs> सो आईटी एक्सपोर्ट क्यों बढ़ रहा है? यूएस डॉलर भी बढ़ रहा है बॉस, बट जो चीजें मैं इंपोर्ट करता हूं जैसे कि क्रूड ऑयल गिरेगा बॉस, जैसे कि गो सॉरी बढ़ेगा बॉस, कॉस्ट बढ़ेगा, गोल्ड इंडिया गोल्ड इंपोर्ट करता है बढ़ेगा, बिग टाइम बढ़ेगा। मुझे एक लास्ट चीज बता दो, इसको तो अभी और डिटेल में भी बाद में डिस्कस करेंगे। इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो क्या होगा? इंटरेस्ट रेट बढ़ेगा तो क्या होगा? बॉन्ड के वैल्यू का, ये लोग में है ना इनवर्स, इनवर्स प्रोपोर्शन में बढ़ता है, ये लोग इनवर्स प्रोपोर्शन में काम होता है, एक बढ़ा दूसरा गिरा। क्या अब ये खुद से आप लोग बना सकते हो क्या? डन। तो क्या मुझे आप लोग की स्टोरी पे आज ये, ये ना ये स्टोरी पे डालो आज, लेट पीपल आस्क यू, क्या ये क्या डाला है, पागल हो गया क्या? हाँ बोलने का, हाँ फाइनेंस का कीड़ा ने मुझे काट लिया है तो मैं पागल हो गया हूं। <laughs> मस्त में बना के डाल दो ये। हाँ क्या बोलते हो, बाय एस के ऐसा कुछ लिख देना, ट्रेडमार्क होना चाहिए ना अपना यार। डन। तो okay, wow, on that positive note, on that brain cracking cracking note, on that ज्ञान वाला नोट, अपन कर रहे हैं आज का सेशन समाप्त। राइट? जैसा मैंने बोला, मुझे अच्छा अभी किसी को डाउट आया तो पूछ लेना, कल पूछ लेना, कोई डाउट कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये चीज मुझे एक बार भेज देना आप लोग, ठीक है। And, uh, this session will be on YouTube also, तो वहाँ से भी आप लोगों को कभी देखना है, किसी को शेयर करना है किसी के साथ, you can do it as well. Sir break मिलेगा कल से 101%। आज तो अपन लोग ने सेशन ही लेट चालू किया था, कल से अपन लोग सेवन ए एम को स्टार्ट कर देंगे एंड कल से स्टार्ट करेंगे नया chapter, and that is yes, uh, uh, mutual funds. Yes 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 yes, done. मिलेगा ब्रेक, मिलेगा कल से, डोंट यू वरी। चलो भाई, ओके, अच्छा चलता हूं, आज का सेशन याद रखना। मिलते हैं कल। टाइम फॉर मी टू से hasta la vista. Please revise करके आना गाइस, ये नोट्स मैं अपलोड कर रहा हूं, रिवाइज करके आना, अच्छा रहेगा। हाँ गुड। एक बॉन्ड का वैल्यू कम हुआ, दूसरे का बढ़ा, सो हम ओवरऑल बैंड का बॉन्ड का वैल्यू डिक्रीज क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जो बॉन्ड ऑलरेडी एग्जिस्टेंस में है उनका वैल्यू गिर रहा है। ये तो अभी नया आया है ना मार्केट में, तो इसका बढ़ा नहीं है, ये तो अभी इंट्रोड्यूस हो रहा है। जो एग्जिस्टेंस में उसके साथ अपने को कंपैरिजन करना है।
मलो काले, yes, hasta la vista, done Riya. Class timing tomorrow will be 7 AM, ठीक है। इन केस कुछ टाइमिंग में ऊपर नीचे है तो तुम लोगों को मैसेज या व्हाट्सएप आ जाएगा, don't worry, but for now we will keep it 7 AM, ठीक है। कल शाम को सात, कल सुबह सॉरी सात बजे मिलते हैं, ठीक है। चलो, कैसा लगा session, do let me know. Time for me to say hasta la vista, keep smiling, take care, thank you, bye. और ये, ये, ये स्टोरी पे ये डालना है बॉस आज, हम्म, ठीक है, बाय। या from tomorrow 7 AM and chapter start कर देंगे कल। Learned new things today, thank you, that's great to know Kartik, it's really great to know everybody. And linking everything we will do it logically, मजा आएगा। बाय।